चले जी बात स्टार्ट करें अच्छा हो चुका है कि मैं यही बता रहता है कि दो ग्लासेस हो चुकी है शुरू में बट ऐस सच कोई मसल्याली बात नहीं है उसमें मैंने बेसिक्स रिवाइस करा दी ठीक है और अनुट ऑपर पैचिवटी बता दिया तो थूरा से मैंने दुबारा से कुछ एक इंट्रॉडक्शन दे देता हूं एक इसके बात स्टार्ट करते हैं बात हमारी अब तक जो हो चुकी है यह जो कर चुक है यह मैं ऐसे कर लेता हूं कि दुबारा शुरू आप समझेंगे पहली ग्लास ही है ठीक है तो आपको कुछ भी पीछे का मिस आउट सबसे पहले बात कर लेते हैं F9 की कोर्स आउकलाइन के उपर ठीक है सर कोर्स आउकलाइन क्या है मेरे साब से पार्ट टू पिपर में जबावाते हैं ठीक यह वह चैप्टर है जो आपको F9 से जोड़ता है क्योंकि यह वह चैप्टर जो आप सबसे पहले पढ़ चुके होते हो F2 के अंदर ठीक है तो पहला पार आपस capital अप्रेशल है दूसरा हमारे पास विटेड्ट एवरेज कॉस्ट ओफ कैपटल हुए इसके अंदर आप कॉस्ट ओफ कैपटल यान्पी निकालते वक आपके पास एक इंट्रस्ट रेट होता था था तो यह वो चैप्टर रेट एब्स ट्रेट करनेे का चैप्टर यह निề faço कित वैस्ट बिजनस वालीउशन एक सवाल यह हो गया ठीक है दूसरा कि कभी किसी को अपना बिजनेस बेचना है इसी तरह थीसरा हम लोग जो एफ-7 में रिकवरेबल अमाउंट निकालते हैं फिर वैल्यूस निकालते हैं तो बिजनेस वैल्यूशन करके निकालते हूं न सीजी यूनिट्स की काई जैनरेटि करने तो हाव मैनी सोर्सिस एंप कहां से पैसे हम लेगं फिफ्थ रिस्क मैनेजमेंट अब शेस्क ऐमयरानेट खिक हैं एख करेंसी रिस्क और एक है instruments रिस्क ऐनेने कि अगर सेट्य resource आते निया ने क्या अब बंदे से रिकॉर्ड भी है मैंजमेंट से मागोंगे मिल जाएगी लेकिन फायदा नहीं है मैं कह रहा हूं कि मैं कवर करवा दूंगा अपना टाइम से करो को चौर कर लेना कोई सवाल दूगा वह कर लेना ठीक है कोई बुक का पेज बोल दूगा वह पढ़ लेना भाई सब्सक्राइब को चोटे मोटे थियूरी एरियाज आ जाते हैं जो कि हमें सीख के जाने वह एक इस्लामिक फानाइंसिंग है ठीक है और आटवा हमारे पास है और दूसरी को बताता हूं क्लासे में हर चैप्टर का एक छोटा चोटा चोटा रिव्यू दे दिया था गो दू मिक्स पर यह वह त्यूरी एरियाज जो बच्चे को एड़ एंड जब पेपर देने जा रहोता है था यह बहुत डर्ग होता है खास्ता और पर यह जा यह फिरी औरिया है यह फिरी एरिया इंटर्स रेट रिस्क छूरी एरिया है बिजनेस वालूइशन हमारे पास क्या है तो मैं लग यह बात समझ लो कि एफ 9 में उंगलों के 50% थी और 50% क्या है कंप्यूटेशन बच्चों की कंप्यूटेशन पर बहुत अच्छी ग्रेप होती है लेकिन थी थोड़ी सी क्या होती कमजोर तो भी मैंने का कि जो कमजोर एरिया है आप देखो जो मार्केट में लेकिंग्स है लाइक मिसाल की थी थी और फिजिकल ग्लासस नहीं होती है इंडिविजुल अटेंशन नहीं है तो मैंने उन तीनों चीज़ों को ओवर कम कर देते हैं जो मार्केट में एक नीड है जिसकी र सब्सक्राइब करेंगे अगर आप यह चेप्टर कर लेते हो तो आपका 95% of course क्या हो जाता है कवर्ड हो जाता है बड़ यह बच जाता है 5% और इस बच्चे को बस इसी से डर लगता रहता है ठीक है बास अन्मा के तो यह हमारे क्या कहते हैं कोर्स आउटलाइन हो गई अब अगर बात करें किसकी पेपर पैटरन की तो बुला भी पेपर पैटरन में आपके पास बहुत सिंपल है जो आप पहले भी देख चुके हो या अगर किसी का पार्ट टू का पहला पेपर है कुछ लोग के एफ-9 पहला पेपर उठा लेते हैं तो section A में आपके पास क्या कहते हैं तो आपके पास यह कितने हो गए 30 मार्क्स ठीक है section B में आपके पास OTQs आते हैं OTQs कहलो MTQs कहलो 3 OTQs आते हैं लेकिन हर OTQ में आपके पास 5 समझ लो MCQs ही होंगे यह objective style कुछ से होगी एक case study दियो होगा उसमें से कितने सवाल पुछ आएंगे 5 ठीक है लेकिन यह 3 OTQs ह होंगे तो मैंने 10 को डिवाइड बे 5 कर दो एक कितने का हुआ दो मार्क्स का हुआ तो आपके पास 30 मार्क्स का आपका section B आ जाता है 3rd आपके पास एरिया है section C section C में आपके पास क्या कहते हैं 2 CRQs आते हैं और 1 CRQ आपके पास 20 मार्क्स का है यह अभी भी मुझे लगता है थोड़ा सिक्यूर एरिया है यहां पर बच्चा है थर्टी मार्क्स सिक्यूर कर सकता है अगर वो पढ़ कर गया है 40 क्यों नहीं 40 exceptional case है ना मैं तो average student की बात कर रहा हूं कि 30 मार्क्स वो यहां पर क्या कर सकता है अब लगा सर कैसे यह जो दोनों यहां यहां probability क्या है यह तो आप सही हो यह वहलत हो 50 50 percentage लेकिन यह वह section है यह वह एरिया जो थूरी वाले जमाने में भी लोग जब handwritten papers उपते थे तब यह लोग enjoy करते थे क्या चीज़ को मिसाल करता पर weighted average cost of capital calculate करने के 20 steps तो मैंने पूरे 20 steps करें लेकिन मेरा can be we पूरी calculate करें इसमें सारे cash flow से रखे एक आथ cash flow गलत रख दिया एक आथ formula गलत रख दिया तो सिर्फ उस formula के उस point के एरिया के marks कटेंगे बाकी चीज़ों के marks नहीं कटेंगे मेरी बात सन्मारी लेकिन point number two मेरी बहुत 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 बात सुनदा यहां पर क्या मस्तला है आप 5 steps करें आपको आता है काम आपका concept clear है ऐसा नहीं कि आपको आता नहीं आपको आता है बस बड़ चोटी सी स्ली मिस्टेक के वैसे आपका final answer क्या गया गलत और एपने MCQ में भी क्या कर दिया गलत option select कर दिया या गलत number क्या कर दिया पुट कर दिया मेरी बात समन्मारी में क्या करना चाहरा हूं तो आपको steps वगरा के marks नहीं मिल रहे तो यहां पर एक ऐसा area के जहां पर खेला जा सकता है इसी तरह जब theory theory लिखने को आ जाती है तो आप अपनी मर्जी से आप अपनी मर्जी से क्या कर सकते हो बाते कर सकते हो अब अपनी मर्जी से points लिख सकते हो सही अपनी मर्जी से points मेरा लिखने का मतलब यह कि जैसे में पांच से छे मांस की theory आ गई है अब अगर चे मांस कम 8 points तो लिखूं जो मुरे दिमाग में आ रहे हैं जो valid असल में हमारा लिखने का डर बहुत जाद है तो हम उस डर को यहा अगर आप देखो तो हमारे पास कितने हों गया 100 का पेपर हो गया सर कितने मार्च की तैयारी करनी है लिए हम किस target से चलने तो बुल सह से 50 माकष की दॉनाने पास नहीं इस बैच में लोग 100 मार्च की त्यारी करेंगे हमारी हम सब ने नियत बांदी है कि हमें कितने मार्च सो जब हम सो का सोचेंगे तो 9080 पे बात होगे मुझे चाहिए यहां से टॉप मुझे यहां से क्या चाहिए भाईया तॉप क्योंकि अब ऐसा नहीं कि टॉप का जमाना नीरा टॉप आता है बस हम महनत करेंगे अब अगर पांच स्टूडेंट से हमें उनके उपर 25653 आपने वाटसेप मुझे कॉंटेक कर लिया जो सवाल है उपना सवाल पूछे मापके सवाल का जवाब दूँगा एक नाइन पढ़ने बैटे अटक गए सर समझ मी नहीं नहीं कैसे पढ़ना स्टार्ट करूँ आप पूछे मापको जवाब दूँगा सही है तो यह आप इस चेप्टर में अब तक क्या बाचीत हो चुकिया मैंने बहुत सिंपल करके चोड़ी सी बात बताएगी सबसे पहले हम एक वर्ट डिसकस करते हैं इन्वस्मेंट्स किसको डिसकस करते है दा वर्ड इन्वेस्मेंट्स में कि वेंग यू इन्वेस समय और आफ्टर टाइम पीरिड के बाद आपके पास क्या आना स्टार्ट हो जाते है रेटर्न आना शुरू जाते है अब अगर इन्वेस्मेंट की लाइफ देखे जाए अगर वह less than 12 month है अगर वह less than 12 month है तो इसको short-term investment बलाते हैं बलाते हैं short term investment लेकिन अगर किसी भी investment का spend जो है वो more than 12 month है तो उसको हम long term investment बलाते हैं क्या बलाते हैं long term investment सब थोरा सा clear करते हैं short term investment या long term investment की कोई छोटी मोटी examples देते हैं पाकिस्तान की अगर बात करूँ तो एक बहुत मशूर investment है जो हर बच्चे को पता होती है आज कर जो रही है कि सबसे पहले आपने down payment कर दी आट लाग रुपे नौ लाग रुपे दस लाग रुपे की आपने down payment कर दी फिर चार साल तक मंतली आप क्या दे रहे हो कुछ installments दे रहो after four years जब जब आपके four years complete हो आपका project complete हो जाता है adverse या favorable variance के साथ जो भी plan होता है फिर उसके बाद आपको आपके project का take over मिल जाता है मिल गया take over उसके बाद आप क्या करते हो उसको rent पर चड़ा दे तो या खुद जाके रहना शुकर दो लेकिन अगर खुद रह रहरो तो पर यह investments नहीं है एक investment बता दी दूसी investment बता दो बहुत थोरा सा पैसा है price bonds करीद के रख लो इसकी span of life क्या होगा चार साल की बाते हो रही है तो इसका हमाला यह कौनसी investment भी long term investment भी लेकिन अगर मैं आपको दूसी example दूँ जो कि हमारे पास क्या कहते है प्राइस बॉंड्स होगा आपके पैसे दो लाग रुपे थीन लाग रुपे आप प्राइस बॉंड्स करीद लिए अपने प्राइस बॉंड के अंदर क्या होता है हर तीन मेने बाद बैलेटिं इंवेस्में में मिखल कि तौर पर किसी कंपशन के के श्यूर्फ करीद लेकिन अब यह तो आप टेपबर पर करना चाहरे हो यह आप क्या करना चाहर व मैं उसको क्या प्राइस कर गया हो हमारे इस चैप्टर में फिलाल कवर नहीं है इस चैप्टर में अधर्वाइस बाकी चैप्टर में थी रिख राओघा उड़ा और उसमें बता दूँगा इंवेस्मेंट्स परिशान जैसे कुछ अलफाज है जो आपने कुछ और पेपरस रहे जैसे guild क्या होता है, tea bills क्या होते है, treachery bills क्या होते है, UK stocks क्या होते है, repo rate क्या होता है, तो हम इन सारी चीजों को भी क्या करेंगे detail में, यह सारी UK related है, जो उनकी country में यह तमाम चीजे है, terminologies use होती है, अच्छा फिर आप आज है more than 12 month वाली जो long term investment है, उन्हीं को ही पता है क्या capital investment बुलाया जाता है, अब चुक्कि यह बात आप F2 में पढ़ चुके तो इसको repeat नहीं कर रहा है, बस सिर्फ थोरा से बता दे रहा हूं कि capital investment जब भी बात होगी ना, तो हर इंसान के दिमाग मैंने concept आया था, उस concept का नाम है time value of money, time value of money क्या बोलता है, today's one dollar, today's one dollar is not equal to after one year dollar after one year dollar, after one year dollar, simple sir, इसका जवाब दे, मैंने बुला भाई, मैंने आपको भी एक लाग रुपे दे दी है, महिला डेपार्टमेंट को भी एक लाग रुपे दे दी है, मर्दों ने क्या करा भाई, जल्दी से एक लाग रुपे को जमीन के इंदर दबा दिया, और महिला डेपार पास अगर 10% का रेट है तो एक लाग 10,000 रुपे देंगे, इस एक जवाब मिल गया कि इंटरस्ट की वज़ा से आज का एक लाग रुपे हैं वो आने वाले एक साल के लाग रुपे के बराबर नहीं, अच्छे एक साल क्यों है, क्योंकि नॉर्मली मार्केट का नॉर्म है, कि जो rate of return, interest, जो भी returns दिये जाते हैं, वो सालाना होते हैं, मलब अक्सर बच्चे मुझसे पूछते हैं, कि सर अगर कहीं पर लिखावा आजा है, 4%, सिर्फ क्या लिखावा आजा है, इसका मतलब ही है, कि यह जो rate per annum है, जब तक इसके उपर, अगर आप banks की advertisements देखते हो, य विल्कुल बारीक सा पीछी नीचे लिखा हुआ होगा, interest rate is six monthly, quarterly, half yearly, monthly है, किस तरह से, तो लिखा हुआ होगा, मेरी बात समन मारी है, otherwise कभी भी कोई आप से कहना है, मैं 20% rate of return दे रहा हूँ, it is deemed, यह बात clear है, कि सालाना rate of return है, यह क्या है, कि वो साल पर कह रहा है, 20% इसरा reason, भाई, अगर मेरे जमाने की बात कीजाए, मेरे जमाने में 100 रुपे के अंदर 10 रुपे की बोतल आती तो 10 cold drinks आती थी, कितनी cold drinks आती है, अगर 100 रुपे के मैं cold drinks नहीं पीता और आज में दुबारा 100 रुपे आज निकालता ना, आज मैंने जमीन से निकाले होते, त इसको और असान जबान में गोलू तो inflation की वज़ा से, मतलब वक्त के साथ पैसा अपनी क्या खोता जाता है, कदर खोता जाता है, यह वाली बात समना कि इस बहुत सिंपल है, आप बलके market में चले जाओ, अभी मुझसे कोई 100-200 रुपे मांग ले और बोले, सह में कल पर दो लाग रुपे कर गहीं घुमा लेता, शेर मार्केट में लगा लेता, किसी भी मार्केट में लगा लेता, तो मुझे क्या हो जाता, फायता हो जाता, clear है, तो time value of money का कौन से पाता है, जब भी capital investment की बात करते हैं, फिर इसके बात, चुकि अब आपको यह clear हो चुका है, कि what is capital investment, means they are long term projects, चाहिए पर वो software हो, आज हम लोग एक past paper का सवाल करेंगे, हम लोग ठीके coaching करेंगे, ACC वाला, तो उसमें क्या होगा, तो उसमें आपको पता चलेगा, देखो एक technology का project है, फार्मा का project है, सही है, कोई क्या कहते है, oil industry का project है, तो आप एक बात सोचू न, मैं एक सवाल देता हूँ, आपको एक बात बताता हूँ, बल्कि एक चीज सोचता हूँ, मैंने भी कभी सोची, क्यार आपको क्या लगता है, पानी से चलना लिए गाड़ी क्या बनी नहीं होगी, बन चुकी होगी, यह यूँ कहले हो क्या पैट्रोल फ्री जो कार होती है, यह सवाल फ्री जो क्या बनाओगा, बन चुका होगा, क्यों नहीं बनाई गाड़ी है, यह दुनिया बरबाद हो रही है, यह हो रहा है, पैट्रोल के विज़ा से इतनी जंगे होती है, एक मुल्द, दुसरे मुल्द के लिए इन्वेट कर जाता है, तो क्यों नहीं बनाई पा से हम ऑईल निकालेंगे, ऑईल बेचेंगे, अब मैंने इस सिस्टम लगाया, तो मैंने सुटे था मैं इस सिस्टम से 50 साल तो कमाऊँगा, लेकिन हुआ क्या, तीन-चार साल पर एक बंदा आता है, बोलता है, आओ पानी वाली गाड़ी बना लेते हैं, जो सोलर पैनल वाल समझो, समझो, एक माफिया चली कि उसने बोला कि जब तक 50 साल पूरे नहीं हो जाएंगे, हम अपने इंवेस्मेंट की इसमें से पैसा भार नहीं निकाल लेंगे, इसमें से पैसा, तब तक हम नई टेकनोलोजी को आने, तभी आप देखना कभी भी, पुराने जितने भी ब और उसको यह बोला कि यह तो आटोमेटेड टकरा जाएगी, इसका स्टेरिंग क्योंकि आपको स्टेरिंग भी दूद राके होता है, मैनवल और एक वायर होता है, वायर वायर वाले में क्या होता है, कि इसके बीच में कोई रॉड नहीं होती, आपके टायर और क्या कहते है स्टेरिंग के बीच में कनेक्शन होता है, वो रॉड से नहीं होता है, वो वायर से हुआ होता है, अब अगर कभी-कभी होता है, पर इस ग्लेच आजाता है, वायर सिगनल नहीं किया टायर मोडने का और आपको एक वक पर मोडनी यह गाड़ी और सामने से ट्रक आ रहा है, तो यह बहुत सारे issues create हुए, तो अब खुछ सोचो, जब सब को सामने, आज मैं आपको यह को यह बता रहा था, पिछली class में बता चुका हूँ, जो भी close होने जा रहा है यह पूरा साल, इसमें 30%, जितनी भी cars की sale हुई है, इसमें 30% किस की sale हुई है, EVs की हुई है, अब लोगों का paradigm shift आ रहा है, यह investor को सामन में आ गए कि मैंने बहुत पैसा निकाल भी लिया इसमें से, मेरी recovery भी हो चुकी है, मेरे profits भी आ चुके हैं, और अब यह market क्या हो गई है, mature हो चुकी है, मुझे shift paradigm shift, अब आप चेकरो Mercedes उठालो, BMW उठालो, Honda उठालो, Toyota उठालो, सब EVs की तरफ जा रहे है, यह EV market अब क्या होने लग रही है, इसमें तर ग्रोध पकड़ना शुरू कर रही है, क्या मेरी बात समन में आई, तो आपको एक ब बात क्या हो रही थी, कि मैं आपको यह बता दे, हाँ, तो जब भी मैं आपको यह बात मैंने clear कर दी कि capital investment क्या है, अब capital investments का appraisal, तो बुला इसको check करना है, यह जो हमाबतने सारे projects आते हैं, क्या है, किसी project में पैसा लगाना है, या नहीं, तो companies में projects को check करने का एक proper क्या है, process of capital investment है, process of capital investment है, process of capital investment क्या है, इसके आपके पास six formal steps है, six formal steps है, तो आप एक काम करते हैं, जो नए बच्चे ना, उनके mindset को तुरह test कर ले रहे हैं, एक आपके, एक आपके और आपके, बाकी दोने तो एक class leave ही है, तो भई, मिसाल के तो आपके मैं आप सबको एक बहुत senior post प पास आउट को, बच्चे को, क्यों नहीं, आप ACC में कितने साल से दोस्त, आप कितने साल से, अब दो साल से qualification होना है, आप दो साल दे चुकियों आप लोग, आईए, सवाल पूछता हूँ, एक क्या पूछता हूँ, सवाल पूछता हूँ, तो मुझे एक बावत आईए, मैं ट्रेजरार बना दिया है, CFO बना डाला, या चलो फाइनेशल मैं ट्रेजरार बना देता हूँ, और आपकी आज मिटिंग किसके साथ है, CFO के साथ, CFO बोलता है, भाई मुझे बताओ, हमाई पर बहुत सारे options हैं, प्रोजेक्स ही, प्रोजेक्स हैं, रोजाना मुझे calls मैं बड़ी कंपनी में मिसाल के तब पर काम कर रहे हैं, ठीके तो मुझे रोजाना calls आ रही है, फ़ना प्रोजेक्ट है, फ़ना software है, फ़ना application है, फ़ना AI है, फ़ना electrical क्या है, इंस्ट्रूमेंट है, तो इन सब चीजों में investments कर रहे हैं, मैं बड़ा परिशान हूँ, मुझ परचिया डाल दूँ, बैलेटिंग कर लूँ, परचिया बाउल में डालके जो select होगे वह उसमें invest कर दो, तो मुझे बताओ क्या करना चाहिए, फ़ना किस प्रोजेक्ट में ज्यादा आ रहा है, और कौन से profitable जादा है, profitable सब ज्यादा कौन सा है, वो देखेंगे वस ऐसा ही ठीक है, ठीक है, एक प्रोजेक्ट मेरे पास आया है, एक सवाल, तुम्हारे सवाल के उपाइक जवाब, मैं प्रोजेक्ट तो उसके नहीं पता ही क्या है, तुमनों को भी बलके मैं investment दे रहा हूँ यह, मैं opportunity दे रहा हूँ, पता है investment कितनी सिर्फ एक लाख रुपया, और return बनता है ना, पूछोगे निकाम क्या कर रहा हूँ, पूछोगे निक पाउडर बेच रहा हूँ, अब बोलो, अब करोगे investment, क्या पता चला, सिर्फ profitability नहीं देखी जा सकते, there are so many other factors जिसको कंस लेगे जाएगा, ठीक अब एक बात तो यह होगी ना, आपको तो सबसे पहला क काम पता है बलके क्या होना चाहिएथा, हमें तो यह पता करना चाहिए हैं कि हम आपस investment करने के पैसे हैं भी या नहीं, और अगर हैं, तो to what extent, कितने हैं, तो सबसे पहला step यह होता है कि identify, identify surplus capital, capital से यहां पर पूरे course में मतलब है पैसा, capital से यहां पर मतलब वाला capital नहीं, एक किया है, तो मैंने बुला identify surplus capital, आप पहले यह तो पता करो, company वैसा है कि इतना आप पता लगा, 6-6 करोड़ों के project उठा गया, प्रेस करो, 8-8 करोड़ों के पता लगा इतने तो पैसे ही नहीं, company के पास, तो बुला sir, इस step करते क्या है, practical life में, practically companies में होता क्या, सबसे पहले आप बनाते हो cash flow forecast और cash flow budget, क्या sir हमारे course में है, जी बिलकुल है, इस chapter के अंदर, working capital management के जब हम cash management पढ़ेंगे, जब हम क्या पढ़ेंगे, cash, इसी तरह आपने cash flow budget और forecast F2 के paper में बनाया होगा, किस के paper में बनाया होगा, F2 के paper, तो उसमें क्या होता है, कि आप months लिखते हो, vertically years लिखते हो, या जिस तरह आपको monthly बनाना हो, quarterly बनाना हो, quarterly बनाना हो, quarterly बनाना हो, yearly बनाना हो, years लिखते हो, और उसमें जितना भी पैसा आपके पास आना होता है, जितना ही पैसा, receipts पहले लिखते हो, उसके बाद payments लिखते हो, दोनों को net off करते हो, तो आपके बाद दो च हमें यह डूना होता है कि इस deficit को overcome करने के लिए हम कौन सी financing facility choose करेंगे तो अगेन आप देखो हम कहां पर आ गए है sources of finance के अंदर तो यह दिखने में कि यह दोनों जुड़कर नहीं आ सकती या आपने यह बात working capital management से कहाई थी तो क्या यह स्किल को हम sources of finance में लगा सकते हैं जी कोई भी स्किल कोई भी idea कोई भी learning आप किसी भी chapter में सीको दूसरे chapter में लगाई जा सकती है बात समय मेरी बात मैं क्या कहना चाहरा हूं दुबारा से जाते हैं तो सबसे पहला identify surplus cash cash कैलो या surplus capital कैलो अब अगर हमारे पापाइसा है तो हमें अपना क्या पता चल गया limit पता चल गई कि हमारे पाइसा कितना है मिसाल कि अब हमारे पैसा है 6 करोड उपर मलब 6 करोड से उपर के जितने भी projects हैं वो सारे से क्या हो गए आउट हो गए तो अब हमें क्या कहते हैं identify करने है identify identify suitable projects identify suitable project suitable opportunities या प्रोजेक्स से मुराद क्या है कि जो हमारी investment limit के अंदर आते हो अच अब जैसे इडेंटिफाय कर लिए मिसाल तो पर चार प्रोजेक्स हमारे पास आगए किने प्रोजेक्स आ गए चार अब उसके बात थर्ड स्टेप क्या है इवालुएट ऑप्शिन्स एवालुएट प्रोजेक्स ऑप्शिन्स अपॉर्चिन्टी जो वर्ड आपको दिल चाहे वाव लगाओं जरूरी नहीं है कि मेरे पास्व करोड गए तो में से करोड तो एसा हो प्रोजेक्स यापे आपको आपकी टरम ज達ूरूरो नहीं है कि हर किसी को क्या चाहिए हो प्रॉफिट कुछ लोगों के साथ पता है प्रॉब्लम क्या होता है कुछ लोगों को लिक्विडेबल रहने का शौक है लिक्विडेबल रहने का मतला सुना रहा है कि वो चाहते हैं उनकी जेब में पैसा जेब में रहे या जल्दी पैसा आजाए वो चाहते हैं कि उनके पास क्या आजाए जल्दी पैसा आजाए तो अब वो उसमें से अपने objective अपने purpose के मताबिक क्या करते हैं best project क्या कर लेते हैं choose the choose the best alternative best alternative और इसको आगे बेज़ेते हैं for approval के लिए क्योंकि आप लोग तो सब treasurer थे आप लोग तो financial managers थे आप लोग तो सिब बता सकते हो company को या company के head of directors को या shareholders को कि हमें इस project में इस investment में पैसा लगाना चाहिए था अगरी तो अब यहां पर क्या होता है choose the best alternative आपने आगे किया जैसी अप्रूफ हो गया तो फिर आप क्या कर दे तो इसके अंदर make investment आपने investment कर दी वैसे हर step एक छोड़ी मोटी activities होती है मैंने detail में पिछली class में समझाया भी लेकिन इतने steps पता हो तो भी काम चल जाता है या फिर यह 6 steps दुबारा एक दफा़ा और कई नगाई discuss हो जाएंगे तो don't worry लेकिन बस याद रखना इस पर मैंने काफी emphasis कि यह जो पहलए उप नोगो क्या बनाते है रोगलों लोगो का बनाते हैं कैसलो फोरकास बनाते हैं और बजट बनाते हैं दो फिर अगर बस छोड़ दूं, इंवेस्मेंट करने के पाद चोड़ दूं, नहीं बिटा, उस प्रोजेक्ट के ऊपर क्या रखनी हो कि, नजर, जो आपके पाफ वादा हो रहा है, यह वादा है, यह वादा है, यह प्रमिस है कि इतने साल हम लोग आपको यह करके देंगे, यह पैसा लग यह उसमें क्या और कि एडवर्स एडवर्स रिजल्ट आ रहो है अच्छा ऐड़ बला झार चोड़ दो वड़ उसे फेड़ी बलार छोड़ दो अच्छे या चाहिए जाए चेक करो कि वाइब है क्यों आरा है क्यों आजिए गहाँ तो नहीं है और अच्छा एक फेड़िबल ट्रेणिंग कर आँ ताके वो सारे employees भी बाकी सारे sales manager भी उसी तरीके से काम करें प्रोजेक्ट की क्या बड़े profitability बड़े बासमारी तो अगें च्छटे step में हम क्या करते हैं monitor monitoring and control तो यह हमारे पास six formal steps and six formal procedure जिसके तहिए हम क्या कहते हैं investments करते हैं नॉर्मली हमारी जिंदेगी में तो क्या होता हमापा तो investment अपॉर्चिन रहती हम ठक करके लगा तो companies के पैसा नहीं होता पहले बाद अपने को existing काम चल रहा हुए उनके बाद बहुत सारा पैसा भी उनके बास दूसरी चीज किया बहुत सारा पैसा भी पर उनके बहुत सारी एपॉर्चिनिटी उनके बाद हर रोज कोई ना कोई आइडिया लेकर आ रहा है जैसे मिसाल मांक्स अगरबक या आपक क्योंकि बताते हैंने वहीं हमनी बताती है बाई विक्रा एनके औरहके रिचल्ट इया है और वहीं बात सबस्थे प्ररॉजेक्ट को कु में दु करो ब家से के सवाल नहीं की किस तरह से प्रोजक को चेक करे तो बुला भाई क्या कहते हैं capital investment appraisal जो techniques हैं हमारे पास capital investment appraisal techniques हैं यह topic जो जोड़ा है किससे जोड़ा है थर्ड step तो मैंने बुला capital investment हमाँ पास जो techniques हैं या अब किसी भी project को check करने के जो techniques हैं वो किने तरह की हैं हमाँ पास दो तरह की हैं number one एक हमाँ पास है non-discounted cash flow techniques और एक हमाँ पास है discounted cash flow technique non-discounted cash flow techniques हमारे पास रोज आता है return on capital employed आपने सुना होगा लेकिन यह उस तरह से calculate नहीं होगा जिस तरह से आपने F3, F2, F7, F5 में calculate गया इधर यहाँ पर इसका details हवाल आता है इसका यहाँ पे क्या आता है detail आपको proper profits calculate करने होगे आपको proper क्या calculate करने होगे profits दूसरा आपके पास यहाँ पर क्या है बेटा payback दूसरा आपके पास यहाँ पर क्या है payback अच्छा discounted cash flows की अगर बात की जाया तो आपके पास MPV है और क्या है आपके पास IRR सर यह कैसे पता चलता है कि यह technique non discounted cash flow है और यह technique discounted cash flow है वहाँ पर आप देखोगे तो discounting का काम किया जा रहा होगा या discounted cash flows या मतलब time value of money के concept को use किया जा रहा होगा time value of money के concept को क्या किया जा रहा होगा use मिसाल कि तो पर रोज में होता कि उपर profit रखते हैं नीचे capital रखते हैं multiple hundred कर देते पेबेक क्या था कि कितने time period मा हमारी initial investment क्या हो जाएगी recover हो जाएगी NPV और IRR में आपको यादा present value निकालते थे प्रेजन वैल्यू फीचर वैल्यू में काम करते थे ठीक है आई आई आपको एक सवाल क्या कर लेते हैं revision कर लेते हैं NPV का एक सवाल स्वाल कर लेते हैं और उसके बाद मैं direct F9 के advanced topic पर आ जाओंगा F9 के advanced topic ठीक है सर क्या यह रोजाना आपके revised revision मैंने इस तरह से बड़ा से details हो रहेंगे नहीं मैंने आज सिर्फ कराया है ठीक है आज सिर्फ क्या हाँ ग्लास में पहली बात आप पुशिश करें टाइम पर रहें शुरू के पांच में आपको प्रेजिन ज़रू करा दूगा कि last class में बात क्या हुए ती यह पिर आप मुझसे वादा करें कि जब आप last class में आ रहे होंगे next class में आ आ रहे होंगे तो अग सब्सक्राइब बता दू रीट करके बता दू फॉलेंग डिटेल्स अर अवेले हुए इनिशल इंवास्मेंट 300,000 जो आपकी पहली इंवेस्मेंट हो रही वह कितनी हो रही 300,000 प्रोजेक्ट लाइफ इस फोर यर्स सेल्स 10,000 इन फर्स्ट यर्न इंक्रीज बाइफ वो अगले साल पे होगा मतला जो भी आप टेक्स कंप्यूट करोगे उसका कैश लो कब ले जाओगे अगले साल ले जाओगे कॉस्ट फैपटल इस 10% वर्किंग पटिड इंवेस्मेंट इस फ्वेंटी थाउजन एड अड्ट अप प्रोजेक्ट एंड विल बी रिकवर्ट एड़ एड अड़ प्रोजेक्ट इवलेट फॉजेग उजिग नेट प्रेजंट वैल्यू टेक्नीक ठीक है एक प्रोजेक् apply करते हो और हमाँ पास क्या जाता है यहार में ऑस आधा है आट बट इस अलगास ऑफिज्वांग कि एक प्रोचेक्स नहीं क्या होगा जाने के लिए कुछ पैसा चाहीं होगा वह कितना है 20,000, वो invest क्या डाएगा प्रोजेक्ट के शुरुवात में और recover कब होगा प्रोजेक्ट के end में, तो क्या बोला भाई, required NPV calculate करता हूँ, ठीक है, कोशिश करें, आपने पढ़ी भी NPV, याद है भूल चुके हो क्या है, आएए देखते हैं, ये सवाल कैसे होगा, ठीक है, एक द 5000,000, इच यर क्या होंगी, increase, material cost is 2, labor cost is 3, variable cost is 1.5, fixed overhead is 20 per unit, tax rate जो हमब 20% है, tax will be paid in areas, इसका मतलब कहा है, इस साल का tax, अगले साल, दूसरा जोना लिखाता है, tax will be paid in same year, same year का मतलब जो हम लोग बच्पन से पढ़ते वारेंगे, जो इस tax है, वो अभी के भी पे हो जाएगा, और NPV में cash flows लिए जाते हैं, क्या लिए आते हैं, accounting नहीं लग रही, standards नहीं लगेंगा, FRS नहीं लगेंगा, यहां पर क्या लिए जाते हैं, real cash flows लिए जाते हैं, job के relevant cash flows होते हैं, जो पैसा आ रहा होता है और जा रहा होता है, ठीक है, cost of capital हमाँ पास 10% है, selling price हमाँ पास cost of capital जिसको आप interest rate के तौर पर use करते थे, या तरे discounting करने के लिए, selling price हमारी 35 per unit है, working capital investment, sir, what is working capital investment, भाई दीखें, एक मिसाल पर मुझे किसी ने बुला कि आपको institute खोलना है, कोई campus खोलना है, तो इसके लिए मुझे बुला 4 करोड उपे चाहिए, मैंने 4 करोड उपे दे दिए, जयों के डिए अब मैंने अख्ला, institute शुरू करो, चलाओ, बला सर, चलाने के लिए, salaries पे करने के लिए, बिजली का bill पे करने के लिए, office supplies के लिए, हर महीने कुछ पैसे चाहिए होंगे, ज़से आपकी घर को चलाने के लिए हर महीने के लिए कुछ एक तो घर खरीदा, आओ घर को चलाने के लिए भी कुछ क्या चाहिए रोजाना के पैसे चाहिए होते हैं वो जो day-to-day activities के लिए पैसे चाहिए इसको हम क्या कहेंगे working capital investment तो इस project को चलाने के लिए उसकी day-to-day activities चलाने के लिए working capital investment is required about twenty thousand dollar at the start of the project project के शुरू होने से पहले and will be working capital को जो पैसे वो आपिस बाहर आ जाता है रोजाना के काम में इस्तमाल वा जब रोजाना के काम खत्म होजेंगे तो पैसे क्या आ जाएगा बाहर आ जाएगा तो मैं आपको बता भी दूँगा कि उसका mechanism समझा दूँगा कि किस तरीके से ये पैसा बाहर आ जाता है and will be recovered at the end of the project तो भार आ जाते हैं मैंने का ना कि project के end पर क्या हो जाएगा recover हो जाएगा required evaluate the project using net present value technique तो पूला सर F9 में पूरे course में हम किस format से NPV calculate करेंगे there are several formats for calculating or computing NPV लेकिं मैं standard format बना रहा हूँ यह सदा बाहर format है जो हर सवाल पर फिट होगा हर सवाल पर चलेगा तो हम उस format के तहट क्या कर रहे है काम सबसे पहले हम क्या लिया करेंगे दोस्त years क्या लिया करेंगे years year zero का मतलब है आज का दिन year one year two year three और year four और year five सर आपने year five क्यों लिखा है बताता हूं जब year four में profit होगा जब year four में क्या होगा दोस्तों profit होगा तो उसका टेक्स कप पे होगा year five में अच्छा project की life कितनी है सवाल दुबारा से project की life कितनी है four years एक बात याद रखना project की life five years नहीं है project की life कितनी है देखो ज़रूरी नहीं है कि जितनी project की life हो उतने number of years जाएं मेरा कहने का मकसद यह जरूरी नहीं है कि जितनी प्रोजेक्ट की लाइफ हो उतने number of years के आप क्या बनाओ column बनाओ उससे ज्यादा भी हो सकते हैं एक ज्यादा भी हो सकता है अच्छा भई अब सबसे पहला cash flow जो हमारे पास आएगा ़ो क्या है का हम क्या करेंगे investment क्रेंगे investment हमारी क्तिनी 火गा 300,000 dollars की 300,000 dollars की हो गई अब उसके बाद क्या होगा जाब investment कर देंगे investment करेंगे तो हमारे पास sales ब्राइब के सेलिंगे क्ट cabbage हमारी सेलिंग प्र 깃षपर नए है तो उनको तो प्रॉपर आइडिया हो जाएगा पूरी NPV कैलकुलेट करने का और जो प्राने बैठें में उनके लिए मैंने कुछ न्यू चीज़ें डाली है तो तवज्जा से सवाल सुनना कुछ टर्णिंग पॉइंट है यह छोटी छोटी गलतिया ही आपके सवाल को क्या करती है कभी भी मैं पता हूं कोई ऐसा पेपर जो हमारी क्लास में कॉमनली पूरा हुआ हो सबके पास जी आप सबके पार्टू के सेल लेस कॉस्ट ऑफ सेल ग्रॉश प्रॉफिट लेस्ट अपरेटिंग प्रॉफिट सबको देखो बड़ी बात याद रह जाती है सबको बड़ी बात जो ओराल रे जाता है असल में चीज़ें बच्छा क्या भूल जाता है आप कभी सवाल करने बैठना आप कभी भी काल्कुलीट करना घाता है सबको स्क्रैप वैल्यू रिदीसिंग बालनस का फॉर्मला जाद नहीं है प्रॉबलम क्या आता है कि जब इयर्स या मंस की क्या करनी होती है किसी ने सिक्स ले लिया तो अड़े यह से चोड़ी सी गलती जो एना यही तो एक एक दो दो मांस कर दिड़क कर रही है पूरा M.C.Q का जवाब क्या करा रही है गलत कर रही है क्या मार्जन आफ वह नहीं कि वर्किंग हो महाँ पास कि आपने वर्किंग तो सही की थी बास एक नमबर ओव यह गलत ले लिए थे परसंटेज गलत ले लिए थी बात समय रही है तो यहां पर आजाने सेल्स टैन थाउजन यूनिट्स इन फर्स एयर सेलिंग प्राइस महाँ पास कितनी है अब 15,000 यूनिट्स हो गए सर कैसे पता चला इंक्रीज बाइं इंक्रीज बाइं फाइफ थाउजन यूनिट्स इच यह हर साल पांट-पांच हजार से आपके पास क्या बढ़ रहे हैं दोस्त यूनिट्स बढ़ रहे हैं तो जी बताइए क्या अंसर राए था थाउजन फ पर हमापस 15 हो गए फिर हमापस 20 हो गए फिर हमापस 25 और पर हमारे पास नहीं यह फाइफ तक तो गया भी नहीं जी तो 35 मुट्प्लाब बाइब 20,000 सेवन लेक 35 मुट्प्लाब बाइब 25 कितना आ गया 875,000 सेल्स के बाद हमारे पास क्या जाएगी मटीरियल कॉस्ट क्या जाएगी दोस्तों मटीरियल कॉस्ट जी बही मटीरियल कॉस्ट कितनी है 2 डॉलर पर यूनिट 2 मुट्प्लाब बाइब 10,000 20,000 आउटफलो है नेगेटिफ में लेकूंगा 2 मुट्प्लाब बाइब 15,000 30,000 हो गया आउटफलो है नेगेटिफ में लेकूंगा 2 मुट्प्लाब बाइब 20,000 40,000 आउटफलो है नेगेटिफ में लेकूंगा 2 मुट्प्लाब बाइब 25 विल बी 50,000 आउटफलो है नेगेटिफ में लेकूंगा then हमारे पास आजाती है labor cost, labor cost की टीविटा 3, 3 multiply by 10,000 is 30,000, 3 multiply by 15,000 is 45,000, 3 multiply by 20,000 is 60,000, 3 multiply by 25,000 is 75,000 याउटूज फिर इसके बात हमारे पास आजाती है variable cost इसके बात हमारे पास क्या आजाती है दोस्तों, variable cost ,edia了吧 cost हमारे पास है 1.5 ,1.5-15,000 previous 15,000. 1.5 multiple 15 कितना हो गया? 22,500. 1.5 multiple 20 कितना हो गया बिटा? 30,000. 1.5 multiple 25 कितना हो गया? 37,500. variable cost के बाद अब आपने मुझे बताना है मुझे तो नहीं आता, अब आपने बताना है मुझे तो मैं तो बढ़ाई नहीं है, मैं तो आता ही नहीं है, आप बना टीजर से पढ़ड़ हो भाई, fixed cost is 20,000 पर यूनिट, जी भई, यहां पर कितना नंबर आना चाहिए, क्या लिखो 20, sorry 20 पर यूनिट, my mistake, 20 पर यूनिट, तो आप मैं क्या answer लिखू यहां पर, क्या करूँ, एक बच्चा कह रहा है, sir आप लो 20 पर यूनिट, कितने यूनिट से यहां पर, 10,000, multiply कर लो, यहां पर कितना लिख दो, कितना लिख दो, 2,00, 200,000, तबज़ देना, यही turning point है, फिर 20,000,000, ऐसा ही है, फिर आपने मुझसे बुला, sir, 20 पर यूनिट है, multiply कितने हो गए, 20,000, कितना हो गया, 4,00, फिर आपने बुला, sir, 20 पर यूनिट है, तो कितने यूनिट से हमने sell out, sold out करें, 25 तो sir, यहां पर कितना आ गया, 5,00,000, किया आपका दिमाग इस बात को accept कर रहा ह क्योंकि मैं तो आपको जगा दिया है, वरना मैं आपको सवाल देते हैं, तो शहदा आप लोग, अगर यह सारे बच्चे पुराने होते, कल यह तुमने, पुराने बच्चे ने क्या किया है, तुमने भी यह किया है, फिक्स पे आके जोड़ दिया, देखो मसलह पता है, क्या मतलब है, प्रिवियस लर्निंग से, एफटू की लर्निंग से, या जो हमारी मैनेजमेंट अकाउंटिंग जो भी हमारी लर्निंग है, जो भी हमारी लर्निंग है, उसके अंदर से हमें कौन सी बात को याद रटना था, कौन सी बात को क्या कर जाना चाहिए था, भूल सर वो गल्टी होगे एक आपकी गरग जोड़ना भूल गया है तो आप क्या करोगे इस डॉक्टर के साथ तो जो आप उस डॉक्टर के साथ करोगे न तो याद रहना अगर प्रॉफेशनल कभी कोई चीज भूल जाए तो बहुत गुस्सा आता है बहुत ज्यादा क्या आता है पतल अगर लॉयर के साथ आप केस लड़ने के आपके जमीन के कागजात की लड़ाई थी और पॉइंट था केस हार गए वो लॉयर तीज महीने बाद फोन करके बोलता है यार वह गलती हो गई मैं एक पॉइंट भूल गया था हम केस जीज जाते हैं काउस लोयर के साथ क्या करोगा तो यू और ऑडिटर्स इन अकाउंटेंट्स तो बूलने की तो गुंजाईश नहीं है दोस्त प्रोफेशनल को भूलने की जा गुंजाईश तब ही उनके लिए चीज होती है CPDRs, Continually Professional Development Rs वो क्यों होते हैं ताकि आप बार बार रिवाइस करके अपना आपको क्या रखो अब यहाँ पर आते हैं जिस दफ़ा यह एक दफ़ा सवाल आया था सारे बच्चों ने एक्जैम प्रिशन में, Continuity में, हाथ की रवानी में डारेक्ट क्या कर दिया Fixed Cost Per Unit को Multiply कर दिया, किस से? Units से Multiply कर दिया, वो इक बात भूल गए Fixed Cost का Topic अगर आपने पढ़ावा और याद हो तो क्या पढ़ाया गया था? कि Fixed Cost Never Change With The Change In Level Of Activity With The Change In Level Of, तो भूला फिर क्या होगा भाई, आपने दिखो न, जैसे जैसे Level Of Activity यूनिट चेंज हो रहे थे तो आपने Fixed Cost क्या कर देगाए, चेंज कर देगाए तो भूला पिर सर क्या हुआ, भाई यह जो आपको Fixed Cost दी थी यह पहले से ही divided थी, पहले साल के यूनिट से, पहले साल के किसे यूनिट से divided थी याद्कुर आप लोग पढ़ते थे, Budgeted Fixed Cost, यह Budgeted यह न, क्या यह सब हो चुका है यह Budget है, Budgeted Fixed Cost per Unit is equal to Budgeted Fixed Cost divided by Budgeted Units, अब तो आतना जो Budgeted Units होते हैं, वो किसके होते हैं, First Year के होते हैं, तो यह इस तरीके से कंप्यूट होई भी है, कैसे होई भी होगी, मुझे नहीं पता Budgeted Fixed Cost क्या है, लेकिन First Year के यूनिट कितने थे, 10,000 हमारे पाफ Budgeted Fixed Cost per Unit कितनी है, 20 per unit, तो अगर मुझे Budgeted Fixed Cost in total निकालनी है, 10 10,000 multiply by क्या कर दूँगा, 20, मतलब जो पहले साल की मेरी Fixed Cost आई थी, वो ही Fixed Cost में हर साल में क्या कर दूँगा, Copy-Paste कर दूँगा, क्योंकि वो Level of Activity की वज़ा से Change नहीं होती, Level of Activity की वज़ा से Change नहीं होती, तो गुला भाई, पहले साल की Fixed Cost का Cash Flow कितना था, 200,000, दूसरे साल की Fixed Cost का Cash Flow कितना था, 200,000, तीसे साल की Cash Flow का Cash Flow कितना था, 200,000, चौते साल की Fixed Cost का Cash Flow कितना था, 200,000, once we have deducted Fixed Cost, तो अब हमारे पास एक नया Cash Flow आ जाता है, सबको Net Off करके, वो है Taxable Profits, वो Profits आ जाते हैं, जिनके उपर क्या लगाया जा सकता है, Tax लगाया जा सकता है, Taxable Profits तो पहली चीज़ तो हमारी नीचे आगे, Initial Investment, भाई अगर हमारी सेल वीटी कितनी, हमारी सेल वीटी साड़े तीन लाग रुपे, उसमें से 20,000 की Material Cost निकाल तो 330, 30,000 की आप वो निकाल दो क्या कहते हैं, लेबर कॉस्ट तो कितने बचे, तीन लाग, तीन लाग में से 2,15, कर दो कितने बचे, 85,000 का आपके पास टेक्सिबल प्रोफेट बचाई, यहां पर बताईए कितना बचा टेक्सिबल प्रोफिट, इनके होगे टेंट्न्स, 227,222,275,00 दिवेपर एक बादा दो क्लास्माज अगर सवाल निए रहा ना पेपर में भी नहीं होगा अगर आज सवाल नहीं होगा तो पेपर में भी नहीं होगा पेपर में इंतिजार करोगे कहीं से आवाज आ जाए कोई हेल्प कर दे हमारी ऐसे आदत लगी रहेगी जी कितना है इस पर आपने क्या लगा दिया भाई टेक्स लगा दिया एट 20% बिटा ध्यान रखना जो पुराने बच्चे उनको तो आदत लग गई है 30% लेने की उनको आदत लग गई है किसकी कितने सवाल 3-4 सवाल कर चुके हैं तो 30% लेने की उनकी क्या हो गई आदत जरूर देख लेना लाजमी देख लेना कि सवाल में टेक्स रेट क्या है स्विसे हैं 17,000 सर को उनकी लिखा कि आपने येश्डाव ₴9 सवाल नहीं क्या ता हैं आपने येश्ट में लट यहां यह लिका स्वाल गया इक realise नेक्स विल बिपाए करते हैं जुलाय के बाद रिटन करते हैं जुलाय के बाद सेब्धर में फ्रीटीफर्स सेप्टमब्र लांस डू डू डेट गई थी क्या कैझ थी ध्यू डिसंबर लास्ट डियो डिट गए थी जी सब्सक्राइब बताएब थो टू टू सेवन फाफ़ डू सीडों का 20% 455003 7 70,000 का 74,000 102500 अगर आपको पुरानी लगी विए ना तो सिफ़ टेंडेंस लगा दो क्या चीज़ है तो जल्दी बहर कि दे दो जल्दी भर कि दे दो आप लोग के हो गए दोनों के हो गए सब के हो गए आप लोग को अगर एडमिशन फॉर्म मिला तो जल्दी बहर कि दे दो पर इसके बाद रोग थे टेक्निकल पॉइंट सम्झाना और चाता हूं आप सब की तवज़्जव हो जब आपको पता है कि मुझे बारा बजे पॉंचना है तो आपने क्या करना रात को दस बजे सो जाना है अगर आप रात को दस बजे सो के दस बजे भी उठोगी तो बार अभी दो घंटे हैं दो घंटे में आराम से बंदा शावर ले दे लेता है नाश तक लेता है त्यार वोड़े पेन के क्लास में थो अब रूटीन मतला रूटीन क्या है आपका कि आपने रात को दशेश होना है 10 बचे उठना है दस से बारा आपना दारे रोकिया आज़ा बार और जिस दिन चुटी है उस दिन आपका ये चंक बज गया, कुछ नहीं करना है, जो क्लासेस में पढ़ा है, उसको सब रिवाइस करो, बैटके पढ़ो, अब अगर जल्दी पढ़ लिया तो ठीके चुटी, नहीं पढ़ा तो पढ़ती रो, पढ़ती रो, पढ़ती रो, यह ह हो गया, सरी, तो रहर सीरिस हो जाओ क्योंकि अब भताऊं मार्च, ख्रहांता क्या तारीख हो गया, क्यूंकि आप सीरिस होगे, मैं जहांऑ ऊपर उड़ा दूँमा, आज मैं टेक्निकल टॉपिक डिसकस करना लाएं सवाल के बाद, टेकनिकल टॉपिक कि उसका hangover उतरावा नहीं होगा ठीके पिर उसमें teacher वहता है यार मैं शाइद अच्छा deliver नहीं कर पा रहा हूं मैं motivate नहीं हुआ ना बता रहë हूं teacher का motivate physical class में teacher का motivate होना बहुत जरूरिय है ठीके मैं आप से क्या अका taxable profits उसके उपर हमने टेक्स लगा दिया एक दवार सवाल रिवीव करो तो आपको खुदी बदल जागा कौन-कौन से कैश लोज हो गया और कौन-कौन से बाकिए क्या आप इनिशनल इंवेस्मेंट ले चुके हो जी सेल्स ले चुके हो जब भी इस सवाल पर लर्णिग सेको है उसके उूपर ले गर वाँ यूझा सांट सबस्क्राइब सबस्क्राइब हैं और एसको जैविए जमला सही है गला जी शुन सकती है कैसे यौस्पय बता दोगी तुमने उख वोग उसको है क्या है अगर तुमने अच्छा जुम्ला अच्छा क्या गया ट्रॉजेट में अपनी इनसे का विक्स पड़ी एक अगर लेवल अट्पिटीटीट इस सर्टीन लेवल अब बढ़ जाएंगे तो हमारी फिक्स बढ़ जाएंगे तो बढ़ जाएगी ये कहना चार एंट विल- पहला सवाज जुम्ला सही है गलत है तो पिर कैसे चेंज हो सकती है वो क्या वज़ा है जो चेंज करेंगी कभी ना कभी तो होई जाएगी यह जो नौन सीरिस अब मैं पता हूँ आपको किसी कंपणी के सीओ के साथ बिठा जेता हूँ उनको जरा सी आपने कोई यह उल्टी सीदी बात करेंन उनका है तौक्षा केंगो ससक्षाइब उलगवें तो डियकले माम लगभा यग न मिcé्स अब कर लेकिन जब हुआ बैठते ना साथ तो वहां पर अर्भी बैठे में वह बैठा हुए दो तीन चाइनीज बैठे तो मैं इंग्लिश में बात करनी पड़ती है और वहां पर हम यह थोड़ी कर सकते हो बोले मैं फ़ला ग्राफ में यह फ्लक्शुशन क्यों आ रहे हैं मैं को प्रेजेंटेशन में मैंने देदी में लाइस कोचसंस तो भूले भई फ़ला ग्राफ में यह तुमने भी यह बात करी कोई नहों को टेक्निकल कोचसन पूछ लेते हैं और जो पूछ तो में बोलूँगा यह तो ऐसी होता है तो उसी चीज की तो त्यारी करनी है तो आप बोलतो हो वी एफ ड़न वी एफ इंवेस्टेट टू यह इंटेटिंग अठेट्टिंग हैं मैं गॉख समझारा मेरा क्या फ्रस्ट्रेशन है मैं जो एक मार्केट इंप्लाइबिलिटी लेवल पर आके बता रहा हुए कि कि एक फ्रस्ट्रिशन आप इस बात को समझ रहो ठीक है मैं आपको बतार और में ऐसे ऐसे लोग है जिनको सिर्फ बात करना की टेक्निकल काम उनको रखना पड़ा है से विसलिए क्योंकि शुगर कोटिट बात कर लेते हैं वो बातों को संभाल लेते हैं वो यह थोड़ी गोलते हैं जैसे मैंने किसी रिप्रेजेंटेटेव को बजा तो कोई बजा हो इस दंखा दे रहा है यहां कोन तो आप मेरी कंपनि के बढ़ाई करोंगे आप मेरे प्रेजेंटेटेव और मेरे कंपनी के राज खोल खोल के बताओंगे हमारे कंपनी में चलो फट्र नहीं है फना चीज डिप्लॉय नहीं हूए भी बात समना रहे है तो हम यहां पे यह न तो पुल रहता तो अगभी बीजेंज नहीं होगी मैंने कहा था fix cost विल नेवर भी चेंज ड्यू तो लावल अफ एक्टिविटी ड्यू टूचेंज इन लेवल एक्टिविटी की वजह से कभी भी फिक्सकॉस चेंज नहीं होगी इंफलेशन की विजास सथी जो आपने सटाप फिक्स कॉस्प काबूल एक सर्टीन लेवल ऑफ एक्तिवीटी की बाद चीन जो सथी बात सन्मारी आपने अगर एग्रीमेंट में इंफलेशन नहीं है आपने एग्रीमेंट में ग्रोथ वेक्टर आपका भी घर की रेंचल एग अच्छा आप चाहो एक साथ डाल दो अलग अलग डाल दो मैंने कहले का working capital investment and recovery यह सिर्फ working capital लिख दिया क्या लिख दिया working capital आप चाहो तो एक cash flow बनाओ अलग-अलग क्या cash flow working capital investment लिखते और बोलते बहाई investment होई year zero पे कितनी investment है 20,000 सर कैसे year zero उन्हें कहाता है जैसी project स्टार्ट होगा तो आपको 20,000 working capital के नाम पर भी क्या करने इंवेस्ट करने year zero के हो गया done दूसरा आप एक और cash flow लिखते हो working capital recovery अलग से लिखो नीचे और उसको जाकर year four में क्योंकि project जैसी खतम होगा tax curve से को तालुक हो रही है project जैसी खतम होगा तो यह हमारा पैसा क्या जाएगा दोस्तों बहार आजाएगा कितना पैसा बहार आजाएगा inflow कितना होगा 20 मैंने एक ही line में फारिक कर दिया अगर एक्सल की sheet होती मैं यहां लिखता working capital यहां negative में लि एक छोड़ साइकल दिखा देता हूं एक बच्चे का सवाल सरी यह कैसे भायला जाता है भाई पैसा भुक्षा जाना चाहिए था हिसा तो क्या जाना चाहिए अंग क्या होते company की जरह को बतायागा क्या काम होते रोज मरा के काम एनीबडी चलो मैं बता देता हूं सेल पर्चेस करना सबसे ज़्यादा बड़ा काम यह है यही तो काम करने के लिए कंपनी खोली थी तो आई गोर से रिखेगा मेरे पास 200 रुपीस क्या था कैश यह तवज़ा सुने लिएगा यह मिसाल में कोई अजार दफ़ा देने वाला क्या था 200 उपीस कैश मैंने उस सारे कैश से क्या खरीद ली इन्वेंट्री क्योंकि अभी मैं नया हूं मुझ पर भरोसा करता नहीं जब आप नहीं होगा आप पर भरोसा नहीं करेगा को सारा कैश कंवर्ट हो गया किसके अंदर मला यह मेरा कैश फंस गया अभी इन्वेंट्री मेरे पास तीन दिन पड़ी रही कितने दिन पड़ी रही थ्री देज आज से मैं बिजने स्राट के हैं मैं यह टूँटेड रूपीस डाल दिये ठीक है बिजनेस के अंदर और यह तीन द अध्या फ़्राफीट भी दुबा होगा और यह रिसीवर्श में मुझसे बोला कि हम बाप को पैसे देंगे कितने दिन में चार चार दिन बाद मुझे क्या मिलता है चैक मिलता है मीन्स पैसे मेरे किसमें आ जाते हैं बैंक में बैंक के बाद सब इस व्लों मैं एक दिन बा investment पाखी extra क्या है मेरा profit extra क्या है मेरा profit एक चीस समझ में आगी 200 to working Capital investment input भी होती है और बात करें अच्छ नंच शेक रहो यह कहलाता है working capital जिह क्या कश्यायती है एक होते है operating cycle वकिंग capitalinda's for operating cycle कहते हैं कि कितने दिन आपका पैसा एका तुरेगा चार साथ Which अधर कितने दिन फसा रहां 3 दिन pleasant inबेंटरी में चार दें वेसी हमें टोट इलिए कितने दिन लग गए साथ दिन लग हमारा वर् Churchill Capital बिज़नेस में स्थप अप रहाऊ रहा क्या होता रहा होता रहा डा बात समय हिए तो यहां पर आप के बाड़ working capital थोरा बहुत मैंने working capital management की हर चैप्टर की देखो थोरी बहुत बाते किसी ने किसी चैप्टर में relate जरूर करेंगी तो मैंने working capital भी introduce करा दिये क्या होता है its funds for day-to-day activities what are the day-to-day activities sales purchase salaries daily routine expenses these are called working capital activities बास महारी है ठीक है तो यह आपके पास क्या होगा है यह आपके पास क्या होगा ऑपरेटिंग सैकल जो इस पूरी कहानी में कितना था दोस्तों seven days था क्या था seven days तो आपने investment करी recovery करी अब आपको बस क्या करना है एक बच्चे का सवाल बहुत सारे सवाल आते हैं वो सारे सवाल बता रहे हैं आप लोगी क्लास से नहीं आ रहे बच्चा बोलता है sir working capital investment हमने शुरू में क्यों नहीं ले ली आखर में क्यों ले लेता तो व till Tvin tax नहीं लगता किस्प लगता हैं इनकिम्स पर मेरी बात clear होगही वाली बात तो इसलिए जो भी non taxable items के बाद लिया करेंगे लिया करेंगे और strengthen लेक्स के बात अब हमारे पास क्हा गरा इस नेट काश लो शाए कि터링 करते हैं जीए यह कृत न यह गोगी ओगा होगी। सब्सक्रिद्थेश और पर हमारी टोटल इंट इनिशि वेस्प्श्टत हुगे थी यह क्वट कि addition 85,000 के हमारा net cash flow of year 1 हो गया यह कितना आ रहा है दोस्तों 2105 00210 ट्वेंटी एड करना माइनस मत कर देना 20 एड करना तुछ नाम क्या है तुम्हारा नाम है सागर सागर नाम था याद आगे देखा सागर बहुज मैं क्या कहते है एफ आई ये स्टुडेंट ऐसा ही है सही कहा रहा हूं गलत कहा रहा हूं जी 458 500 1025 00 in नेगेटिफ अब आपके पास क्या देगा भाईया कहते हैं हैं जांट डिसकाउंट फैक्टर्स किस पर लिखने हैं तैन परशन BUR के इसका एक टेबल होता है इसी क्लिव का इसी 14 prince और ये यहां जीर्य का दिखा यह पाता उना चियुकोछ ओगे तो बता है भी बाकि काम यह करो कि आप सबके पास F9 की kit, book, कुछ पढ़ी विए, कोई भी चीज पढ़ी विए, एक मुझे बस याद दिला देना है, मैं आप लोगो क्या कहते है, soft copy of book और soft copy of kit, send कर दूगा mobile में, तो आप next class मा लोगो, mobile में क्या करके रखोगे, इसको download करके रखोगे, और वो updated है, इसी साल की soft copy दे रहा हूँ, तो यह वाला तो वहम ही खतम हो गया, सर यह outdated तो नहीं है, इसमें कोई सवाल मिस आउट तो नहीं है, सभनमारी मेरी वाद या नहीं कोई information outdated तो नहीं है, तो updated kit से पढ़ो, ठीक है, clear हो गया, बाकी अभी मैं discount factor 10% की लिख देता हूँ, पहले साल क्या है 909, सर वैसे कैसे होगा, क्योंकि Excel की sheet में भी तो लिखने होगे discount factor, बहुत easy है, 1 प्लस R माइन, 1 प्लस R माइन, अब जैसे यहां पे R कितना है, 10%, 10% 1 मे add कर दोगे कितना हो जाएगा, 1.1, 1.1 की power minus 1 लिखोगे, 0.909 आएगा, 0.826, 0.751, 0.683, इन सब से आपने multiply कर दिया, तो आपके पास क्या जाएंगी दोस्तों, present values, यहां पे कितना answer है, 3,20,000 negative, जी दोस्तों, बता सकते हो कितना answer, 77265, यह भी दोगा, 0.621, 173873, एक छोटी सी बाह बताओ, मेरा ECCA मैंने दो साल में फर्स अटेम में clear कर लिया था, तो अक्सर मुझ से बच्चे कहते हैं कि सर, मैंने अपना इंटर कम्प्लीट किया, at the age of 18, 18-17 साल होती वेसे उमर, सबका इंटर स्वक कम्प्लीट हो जाता है, after my completing इंटर, I have started my ECCA, फॉरन स्टार्ट करें था, मैंने कहीं time waste नहीं किया, और साथ मैं bachelor's में admission ले था, ठीक है, तो दो चीज़ें होगे complete, दोनों मैंने within two years, with first attempt, without time delay, nothing, coaching coach के reattempt वगएरा कुछ भी serious था पड़ाई में, दोनों मैंने चीज़े, first attempt with first division in bachelor's, और in ECCA first attempt, सारे papers क्या कर दिये थे, clear कर दिये थे, फिर उसके बाद मेरा teaching experience टार्ट हो गया वगएरा वगएरा, अब एक लंबी कानी है, दस साल की बुरी कानी उसके आगे, ठीक है, तो अब मैं आपसे क्या कह रहा हूँ, कि मुझे सक्सर बच्चे पूछे हैं, सर कैसे किया, हमें भी तो टेक बताओ, हमें भी चाहते हैं, कि सर क्या कहते हैं, हमारा paper निकल जाए, तो मैं आपको कुछ tips देना चाहता हूँ, जो मुझे नजर आ रही हैं, जिसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत हैं आपर, सबसे पहली बात आप class में क्या रहा हूँ, जो क्या आपको, अभी तक फिलाल, class में क्या रहा हूँ, सर क्या strategy, मैंने strategy का नाम रखा है, 3R strategy, क्या नाम रखा है, if you want to clear any paper, चाहे हो किसी भी qualification का हूँ, चाहे CPA, Australia, कोई भी qualification हो, 3R strategy, first of all regular, अचा आप मिसाल पर online classes हैं ना, तो उसके लिए बता रहा हूँ, F8 को online ले रहा है, आप लेती है F8, उसके लिए regular हो, regular का मतलब क्या है, रोजाना एक वीडियो देखनी है, अब कसम बांद लो, नियत बांद लो कि रोजाना मुझे क्या करनी है, एक वीडियो तो देखनी है, अगर आप को online paper ही पढ़़ो ना, सर वहाँ पे तो छुट्टी बैठने पढ़ना है, दो गंटा पढ़ना है, दो गंटे की तो क्लास होती है ना, मिनेमम, तो दो गंटे तो बैठना है, अब अगर एक वीडियो स्टार्ट होगे, तो खतम करके उठोंगा, अच्छा, रेगुलर्ड किया, मैंने सारी ग्लास इसली, फिर भी मैं फेल हो गय यह मेरा अच्छे मार्स नहीं आए, मैंने बुला, भाई, आपने नोट्स नहीं बनाए, जो आपकी क्लास में आपको पढ़ाया जाता है, उसके क्या बना करो, अभी भी अगर ऐसा नहीं है, तो एक प्रॉपर F9 का प्रॉपर रिजिस्टर खरीदो, क्योंकि हमनों बहुत क लिखो, क्योंकि एक बात सोचो ना, अगर आपने 1.500 गंटा, 150 आर्स इंवेस्ट होंगे तोडल, मैं आपको बता देना, आपकी क्लास में, पूरा कोर्स खतम कराने में, 150 आर्स अबफ इनवेस्ट होंगे, आपको दिये, 100 वैसे नॉर्मली कोर्स 80 आर्स का होना चाहिए, कि सीखा था, याद ही नहीं है, क्यों क्या नहीं है हमारे पास, नोट्स नहीं है, इसी तरह जब आप ऑनलाइन बढ़ते हो, आपने 100 वीडियो देख लिए, आप आप से बूचिव बताओ, 11 वीडियो में क्या था, याद ही नहीं है, लेकिन अगर रिजिस्टर होगा, तो हमे दुबारा से 100 वीडियो में टाइम इंवेस्ट नहीं करना पड़ेगा, बहुत-बहुत से सुनना, तो रिजिस्टर प्रॉपर मेंटिंग करो, नोट्स बनाओ, जो बच्चे नहीं है, उनको मैं सक्ती से गया रहा हूँ, तीसरी बाद से रिजिस्टर भी बना लिया, रेग कुर्सियां मारते थे हम लोग, इतनी लड़ाईयां, तो हम लोग आदा घंटा पहले आते थे कि ताकि हम एक अच्छी कुर्सी, एसी कुर्सी क्यों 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 गर्मी वर्मी सब देखना पड़ता तो ऐसी कुर्सी मिल जाए, ना ज्यादा चिल जगा पर बैट जगा पर पर बोर्ट भी विजबल है और टीचर को भी विजबलिटी हो, तो हमने वहां पर बैटने के लिए आदा घंटा पहले आना पड़ता था, अब आके बैटके क्या करूं, रिवाइस कर लिया, नहीं हो रहा, आप क्लास में जब भी आरो, मैंने का ना बस कुछ भी करो, दस ब क्लास से पहले आपने पढ़ लिया, मेरा मानना क्या है, आपका दिमाग ठक चुपा होता है, क्लास में फ्रेश हो, क्लास में कुछ न्यू कॉंसेप सीखने वाले हो, नहीं बात सीखने वाले हो, तो हमेशे क्लास में क्लास में क्या ना, फ्रेश हो, ठीके, तो रिवाइस र इस लिग लास में किसका होगे था इस थ्री आर स्ट्रेटेजी फॉलो कर लो अगर फॉलो हंडिट परसंट फॉलो करने के बावाद जूद भी पेपर फेल हो गया ना मैं फीज भर दूग बदल दूगा और मेरा नाम बदल देना हर वीडियो या हर कमेंट में जाके मेरा नाम चोटा चेतन क्या रखे ना चोटा चेतन अगर यह त्री आर स्ट्रेटेजी फॉलो करने के बाद भाद आपका पेपर क्या हो गया यह मांक्स का मां गया और मैं आपको फीस रिफरंड करूंगा आपकी कोर्स की भी पेपर गी बट मेक शूर इसमें कोई कोई नहीं होनी चा बी एक्सेप्टेट एक नीचे कंक्लूजन लाइन जरूर लिखना नवीन ने बहुत अच्छी लाइन लिखके बेजी हुमक करके दिया था बताता हूं उस्ते लिखा यह तुरी था के प्रोजेक्ट शुडबी एक्सेप्टेट बुला हो जाना चाहिए और फाइन दिया न प्रोजेक्स का दिया जिसकों उसको एक्सेप्ट करने के लिए था कर सकते हैं यूज बहुत ngonfinancial grounds के ऊपर उसको एक्सेप्ट ना करें दूस्ड पर बक्रोजेक्शा सिर्थ प्रोजेक्ट इस धीन साल चार साल शाओ सबस्क्राइब नहीं करा तो बहुत बहुत है क्या विण ठीट की किया होगा एक लिए गिरी बात करूए यह मुझे सोचने निने माले बात तो हम पूर सबसक्राइब और है इस लॉए में बात कर सका नहीं कि इंदर किंग होता आइक मांट और डिआका फर्ग हो star सब्सक्राइब करते हैं जो भी सवाल हम क्लास में कर रहे हैं जो भी सवाल हम क्लास में वह आपने मुझे घर जाके में एक्सल शीट पर करके दोबार देना है हमारी सबसे बड़ी पार्ट टू की कहा होती हम पूरा कोर्स कैसे पढ़ते जैसे पर हमें मैन्मल देना है पर अमें कि पहले में और जिस दिन क्या कहते हैं पर उताउस फंद्रा दिन पहले उठाते हैं है लैप्टप्स उस दिन देखने के बाद मैंने अपना एम सेट क्या मेरी वेट जो की एजस्मेंट है और सब्सक्राइब किसके साफ से मेरी अखरी दिन मुझे आगे सब्सक्राइब किसका नाम है तो भाई जिस चीज से जंग लड़नी है उसकी प्रैक्टेस हमें वेरी फर्स रखनी है तो आपने अब जैसे जो बच्छे आथ बैठें जैसा अगर आप बैठें तो आपने मुझे यह सवाल किसमें जमागर आना पूरा एक्सेल पर सॉल्फ करक खुराइब करा जा रहा यह उसका अपने ड्राफ लिखके क्या करना सब्मिट कराना किसके अंदर वर्ड के फॉर्ब का अच्छा अच्छी बात होगी मैं भो भी आपको क्या करूंगा शेर तो पिर क्या करें देख के जलें जलना नहीं है उससे सीखना है जैसे आज हमने क् नवीन से कि क्या लिखना चाहिए बहुत अच्छे अलफाज आपने वर्ट बहुत अच्छे यूज की रिखिया है वर्ट से वो मर्स कंसिडर टू भी एक्सेप्ट इसको एक्सेप्ट करना चाहिए और फिर आगे भी लिखा था कि और फाइनेशल ग्रांट क्यों मैं आपको बहुत सारे प्रजेक्ट प्रॉफिटिबल तो होते हैं बट ड्यू टू अधर रीजन अमसको एक्सेप्ट नहीं करते बात सुन मारी है यह क्लियर अर्वी क्लियर मिटाएं इसको नहीं टॉपिक देखें tax savings on capital allowance tax savings on capital allowance capital allowance क्या है वही capital allowance is tax allowed depreciation जिन्होंने एफ्सिक्स पढ़ा उनको capital allowance की बारे बतावा किस ने एक बच्चा जिसने एक पड़ावा यहां तुम नहीं तो इसी कभी नहीं नहीं तो आपको समझाता हूं पहले बेसिक से बात क्लियर करता हूं ता कि आपके concept क्लियर हो जाए कि यह वली जी जीज करनी क्यों होती है करनी क्यों होती बहुत से सुनना मिसाल के तौर पर एक company उसको profit हुआ 10,000 dollars का कितना हुआ और यह वो profit है जो before tax है कौन सा है PBT है अब अगर इस पर मैं tax apply करूं वेचे इस मिसाल के तौर 20% है तो इट विल भी 2000 तो दोस्तों मेरा पैट कितना हुआ profit after tax कितना हुआ 8,000 मुझे अचानक से याद आता है यह मैंने इस computation की एक साइट पर रख दी क्या मेरा profit कितना है 10,000 उसमें से 20% मैंने tax deduct किया तो मेरा profit कितना हो गया 8,000 यह पहले आपको कुछ tax की और बाते बता रहेता हूं फिर इस वाली बात पर रहूंगा इस वाली बात को मैंने tax charge किया जाएगा इस पर क्या लगेगा tax charge लेकिन जब आप expenses या losses करोगे मतलब आप खुद सोचाना जो loss बचता है वो net expenses ही तो होता है जो loss बचता है वो क्या होता है net expense दिखाता हूं बिटा आपके revenue थे 5000 आपके expense थे 2000 तो आपके पास क्या बचाना net profit कितने का 3000 अच्छा अब आपके revenue थे 5000 आपके expenses हो गए 6500 के 6500 के तो आप आपके पास क्या बचाना net loss बुला लो या net expense बुला लो net loss बुला लो या net expense विचिस 1500 नेगडिव बास मना रही नेट बच क्या रहा expense तो चाहिए losses हो या expense tax वाले इस पर आपको क्या देते tax credit देते हैं या savings देते tax credit या savings का मतलब क्या है the a solid डिया lassi और हम उसमें students ले लेंगे लेकिन अगर आपने खर्च कि उसमें से 20 arma कर देंगे वापिस कर देंगे tax credit देंगे tax savings होगी ये टेक्स में आपको बचत होगी टेक्स में जो income बची वो कितनी बची 8,000 मुझे अचानक से याद आता है कि यार मेरे पास profit कितना है 10,000 मेरे पास profit कितना है मैं कैसा expense है जो deduct करना भूल गया हूं और tax वाले वो expense minus करने की क्या देते हैं इजाज़त टेक्स वाले मुझे expense क्या करने की देते हैं इजाज़त पॉर एक्जेमपल के एक depreciation था depreciation था वो मैंने deduct करना क्या हो गया मैं भूल गया और वो depreciation around क्या कहते हैं 2000 रुपीस का था 2000 डॉलर्स का था तो अब मेरा PBT कितना हो गया profit before tax कितना हो गया 8000 मेरा profit before tax कितना हो गया जैसे मैंने इस पर tax rate लगाया which is 20 जैसी मैंने इस पर tax rate लगाया which is 20% 23% of 8000 is 1600 के बाद मेरे पास 500 बचा सिक्स्टीफ aur 100 जब तक मैरे expense less नहीं किया था मेरत कितना हो 2000 जब तक मैंने tax expense less नहीं किया ता जैसे ही मैंने depreciation less किया तो मेरा tax कितना हो क्याहें क्यों है उसाइ Bird did about race अगर आप खर्च करें तो टेक्स वाले आप से कुछ पैसे आप क्या करेंगे वापिस कर दिखाऊ जब आपने 10,000 रुपे कमाना तो इस पर 20% टेक्स बनता है 2,000 रुपे आपने 2,000 रुपे टेक्स वालों को दे दिए कितने दिए 1,600 मेरी बात समझ में क्या समझाना चाहरा हूं इस से यह बात clear हो गई कि जितनी दफह मेरा e Crit amongst the students काम होता जाता है इस मेरा क्या काम होता जाता है अगर मैं relationship बणाओ expenses क्या करते है expenses क्या करते हैं profit reduce करते ряд x reduce profit पर क्या लगता है reduce tax ज zooming पिस्य आलफास में कहा हूं तो सेविंग्स हो जाती है क्या हो जाती है सेविंग्स जो मेरा टेक्स का कखर्चा 2000 पे ता अच्छा तो ऊचुका एता बस मेरे लिए तो यह बहुत अच्छी बात है टेक्स वाले अगर को डिड़क्ष करने की क्या देते इजाजत टेक्स वालों नों बोला भाई आप 2000 पर डिड़क कर लो डिड़क जैसी डिड़क करें तो अब मेरा टेक्स कितना बना 1600 तो अल्टीमेटली मुझे टेक्स में कितनी की बचा तो यह चार सुर्वेगी नहीं समझ आया अगर अभी भी मेरी बात क्लियर नहीं हुई आओ एक केस टू से समझाता हूं यह केस बन था ना केस टू ठीको एक है अकाउंटिंग की दुनिया एक है टेक्सेशन की दुनिया और एक है financial management की दुनिया यह तीनों दुनिया अलग है तीनों दुनिया के तरीके को सोचना और इनके rules को समझने की यह फर्क करने की क्या अपने अंदर skill डालो कि किदर क्या बात हो रही है आओ पहले बात करते हैं कि एक चीज हो चुकी है वह हमारे पास एक income आच चुकी थी लाइक मिसाल को पर 10,000 डॉलर्स की ठीक है एक हमारे पास expense one था एक हमारे पास expense one था one expense कोई भी नाम रख लो rent expense marketing expense advertisement expense जो तुम्हें नाम रखना है expense one था मिसाल के तौपर आपके पास कितने का 300 डॉलर्स का और आपका जो tax rate चल रहा है आपका tax rate चल रहा है वो कितना चल रहा है 20% कितना चल रहा है 20% सबसे पहले मैं आपसे बुला सर आपने मुझे से बुला सर मुझे financial reporting FR F7 F3 F2 या income statement वाला काम सिखा दो क्या सिखा दो मैं भी सिखा रहे था हूं financial reporting सर पर मुझे दूसरा तरीका बताएं कि टेक्स taxation में क्या होगा taxation implication बता दें टेक्स वाले कैसे सुचते हैं तीसरा मुझे यह सिखाएं कि एक financial manager कैसे सुचता है financial manager tax expense one का नाम रख लेते हैं rent cash rent गया है expense two का नाम रख लेते हैं क्या depreciation expense two का नाम रख लेते हैं depreciation आई यह financial reporting की बाद में financial reporting वाले तो बोलते हो भाई FR का implication समझा रहा हूं किसका application समझा रहा हूं बहुत सिंपल बोलते हैं बुला भाई income आपके पास कितनी आई 10,000 कोई भी खर्चें हो expenses हो वो सारे आप क्या कर दीजिएगा less number one rent number two is depreciation rent कितना था $200 depreciation कितना था $300 PBT कितना बचा PBT कितना बचा 500 less करो तो कितना बचा 9500 बुला टेक्स बता दें तो जैसी टेक्स की बात आएगी ना ऐसी डारेक्ट 20% अपला आए एफ और वाला पते क्या करेगा टेक्स डिपार्टमें चला जाएगा company के कितना चले आगा बलें कभर टेक्स कंप्यूट करके बता दो इस साल का क्या बता दो टेक्स कम्प्यूट करके बुला मैं आपको बताता हूं थोड़े देर बाद आजाना अच्छा जैसे अगर मुझे टेक्स बताते हैं तो मेरे पास क्या आजाए पैट आ जाए मेरे पास क्या आजाए ये फाइनेंशल रिपोर्टिंग वाले हो गया अब काम किस डिपार्टमे हैं जिनको माफ किया हुआ ना तकरीबन सारी इंकम्स पर टेक्स लगता है जैसे एक मिसाल कि पाकिस्तान पेले ऐसा वक्त आया कि एग्रीकल्चर से आपने जो भी कमाया वो क्या है क्यों कि आता इसा टेक्स-प्री क्यों किया ताकि सब इंकरेज हों किस पर काम करने के लिए एक्यग्रीकल्चर सेक्टर है तो जाटर को इंकरेज करना होता है उस पर टेक्स कम कर देते हैं टेक्स holder है सर्छ रएक लेकिन जहां उन जिस चीज की डिमांड को कम करना होता है यहां पर लोगों का इंट्रस्ट कम करना होता है वहां पर क्या बढ़ा देते हैं टेक्स बढ़ा देते हैं बात समय तो इंकम तो चुप चाप उन्होंने बोला भाई 10,000 अब सबस्क्रों यहां पर सिनेरियो नंबर बढ़ार क् 1 और यह सिनेरियो नंबर टो एं ऐर सवाले बोलते हैं आपके सारे अलाव नहीं कोंसा लेस्त वि किसОं छूडय कर सकते हong रंट्ट सिर्फ कॉनु संसल कर सकते हो इथर मैं लए OPHE यहां कितना जैसी 2007 मेरें पास कितना बचा 9800 9800 पर टेक्स 20 परसें लगाओ तो किना बनता है जली से वन नाइन सिक जीरो ठीक है अच्छा सब्सक्रों आप ऐसे मुल्क में रहते हो वह आपसे कहते हैं कि भाई यह जो आपकी इंकम है आप एक ऐसे यह बात अगर आपके एक बार समझ में आ गए न पिर चाहिए आप टेक्सेशन के पेपर में चले जाओ रिपोर्टिंग के पेपर में चले जाओ किसी बड़ी असानी हो जाएगी चीजों को क्या करने में समझने में बोला इंकम कितनी हो गई ऑब वो टेक्स वाले बोलते हैं भाई आप रेंट भी डिड़क करो आपको हम बलके अलाओ करते हैं आप डेपरिसेशन कितना था ऊसकी वज़ा से मेरा प्रॉट कितना बना ना टैटेवाइए और नेनिवाइफ औरेट मेरे इन न रहना पसंद करोगoupe agra तो ही खरके में स्यार्ट को एसा कानुन पशंदार आप छितना ज्यादा एक्ञटेक्स अलाउ acord यह जाते न उतना हमारा टेक्स कि अधा जयाता है कम् ROBारा सैकल सुनूब किसफेंस है अगर बोट कर दीया जाया Allowed Allowed to deduct from profit Allowed to वो हमारे profits को क्या कर देता है Reduce जब profit reduce रहे थे tax भी क्या बाता है Ultimately tax में क्या होने लगती है Savings होने लगती है क्या होने लगती है Savings अब जैसी मुझे पतला ओड़े Depreciation allow कर दिया Depreciation क्या कर दिया ये FR वाले को पतल गया भाई टेक्स कितना बना है 1900 पैट कितना आगए जली से बताओ 7600 Sir what about FM Financial Management वाले जब होंगे What about FM जब कौन होंगे Financial वो भाई वो तो feasibility report बना रहे है उसनों क्या बना रहे feasibility report तो उन्होंने बोला भाई income उनकी हो गई कितनी 10,000 इंकम उनकी कितनी हो गई 10,000 उन्होंने लगा रेंट एक relevant cash flow है real cash flow इसके बतले पैसा बाहर जाएगा कितना पैसा बाहर गे रेंट का बिटा 200 लेस कर दिया उनके पास net cash flows आ गए net cash flows कितने आ गए 9800 के यही करते हो आप लो net cash flows आयते हैं उस पर आपने tax लगाया बेटा tax rate लगाया which is 20% वो बनता है 1,9,6,0 यह करते हो आपनो tax deduct कर जाते हो आप बताओ actually tax 1,9,6,0 गया है actually tax 1,9,6,0 गया है पुला क्यों नहीं लिया जाता because it is a notional cost notional expense irrelevant cash flow और irrelevant cash flows नपीवी में consider नहीं किये जाते हैं सर हमारा relevant relevant cash flows का topic और irrelevant cash flows का topic बहुत कमजोर एवीक है पुला सर revision मिल जा कोई कुछ नहीं यूटूब पे दो वीडियोज देलियर है कुछ नहीं मैं शूट पैन के चीख रहा हूं बार बार वो दो वीडियोज जाके देख लो दो नहीं एक देख लो relevant cash flows की किसकी देख लो relevant cash flows की एक video देख लो उसमें मैंने पूरा relevant cash flow F9 का हो बच्चा F5 का बच्चा, F2 का बच्चा, MA2 का बच्चा जबभी वीडियो देखेगा 1.5 की speed पे automatically इसका सारा topic क्या होँचा revise होगा, इसका सारा topic क्या होदाएगा revise होजाएगा, basics revision can't you say that आतकी play do depreciation expense हमने less नहीं किया ऐन पीवी में से यह वह जोबी हम ओनाथ है समैं में लेस्ट नहीं गए रिजन क्या है इरलेवंट डेसी केश्व रेजन क्या है रिर्रेलेवंड कैश्व यह आपÓ लोग मेरी बात सिम्हारी में क्या कर चाहरा हूं और अगर आप देखो तो टेक्स भी गलट डिड़क हुआ हुआ है तो मैंना बोला भी डेप्रिशन एक्सपेंस कितना तरह बताना 300 यह तो NPV में से डिड़क नहीं होगा यह तो NPV में से लेकिन इसकी वजासे हमारे को कुछ क्या हुआ यह बचात या पैसा वापिस मिला बच इसका टेक्स बेनेफिट टेक्स सेविंग टेक्स क्रिडिट एक ही बात है कितना बनता है 20 परसं देखो तो 60 कितना बनता है मलगा जब यह expense हमने किया तो इस्पर टेक्स वालों ने 60 रूपी समय क्या कर दिये वापिस इसको कहा जाता है टेक्स सेविंग ओन डेप्रीसियेशन टेक्स सेविंग ओन अभी जो 60 मैंने एड क्या तो अल्टीमेटली बताओ मेरा टेक्स कितना गया नाइंटीन हंड्र आप समझ में मेरी बात या नहीं समझाना चाहरता है तो बारा से समझा देता हूं बहुत अगर सिंपल करूं ना बातों को बहुत सिंपल दीको आपको टेक्स देना पड़ेगा आप खर्च करोगे और अगर खर्चा अलाओ हो जाता है तो टेक्स वाले अगर ऐक एकशप्रची ऑगता है कि यह बात समय रहा हुद इनकल्स पीचस दिना परता है एकश्पेंस पर क्या हो जाती है सेविंगश अब अगर एक हैंकैंस ़िप обяз वहार एक expense कम हो जाता है वह कौन से expense कम हो जाता है टेक्स का expense expense 1960 नहीं है बलके कितना है 1900 तुबलाई 60 रुपे कैसे कम हो गए वह इसलिए कम हुए क्योंकि जब tax वालों ने depreciation अलाओ किया उसके समय tax savings भी बात के लिए यहां तक सब्सकेजारे लेकिन जो टेक्स के वूर के मताविक की जातीं मताबर के मताबश की घ्रूर के मताब़ी डेशिक पहली बात, capital allowance क्या, tax allowed, depreciation number one, number two, इसी capital allowance पर हमें क्या मिलती है, tax savings क्या मिलती है, और हमें ये एक cash inflow पढ़ना, एक तरह का हमारा क्या हुआ, क्या हुआ, इनफलो, और ये inflow calculate करना होता है, ये inflow क्या क्या करना होता है, calculate, clear हो गया, आरवी clear या नहीं clear, बात समान में आई या नहीं, सवाल करा हूँ, कोचन करा हूँ, expenses allow करने की वज़ा से हमारा tax क्या मुझाता है, tax पर क्या आती है, savings आती है, पहली मिसाल में देख लो, जब expense deduct नहीं कहता, तर tax कितना था, 2000 का, जब expense deduct किया, तो tax कितना हो गया, 1600 का, तो ultimately tax savings कितनी हुई, 400 की, कितनी कि हुई, 400, आईए, नहीं समझ माया, मैं आरदफा ऐसा करूँगा, नहीं समझ माया, control, alter क्या दबा देना, delete, इतनी सी बात समझ लो, तो भी काम चल जाएगा, ये logic थी, इतनी सी बात समझ लो, तो आपके पास लिखाओ है, machine cost, 200,000 dollars, life of project, life of machine is 4 years, ठीके, scrap value is 20,000 dollars, capital allowance, capital allowance, capital allowance, will be charged at straight line method, straight line method, machine cost, life of machine, scrap value, capital allowance will be charged at straight line method, ठीके, दो, तीन, चार, एक और को information लेगा, tax rate is 30%, required, make capital, tax savings on capital allowance, शड्यूर, शड्यूर, समझ लागे कि MPV में क्या करना है, हम एक नया cash flow, investment का cash flow तो simple given होता था, sales का cash flow कैसे calculate करते थे, selling price, number of units, material का, material cost, number of units, labor, overhead, fixed overhead में याद रखना, अगर पर unit है, तो first year, ठीके, we will consider first year as budgeted unit, as budgeted units, done, उसके बाद working capital investment, working capital recovery, tax charge करते थे, लेकिन जो हम tax charge कर रहे हैं, उसमें आपने देखा होगा, sale, material cost, labor, variable overhead, fixed overhead, तो deduct होगे है, लेकिन उसमें से depreciation deduct, नहीं वाजकाना, जो tax calculate हुआ है, वो overstated है, दुबारा बताओ, जो income है, उसमें सारे expenses less कर दिए, तो जो हमाँ पाद जो profit है, वो overstated है, तो यह tax भी जो आया, वो क्या है, तो उसकी adjustment डालने के लिए, हमें cash flow calculate करना पड़ता है, उस cash flow का नाम क्या है, tax savings, क्या नाम है, tax savings, आईए कैसे होगा, वो tax savings है जोँगी, तो आपके पास यह detail है बाई, एक machine उसकी cost कितनी है, दो लाग, उसकी life of machine कितनी है, चार साथ, scrap value कितनी है, 20,000, capital allowance will be charge at straight line method, टेक्स वाले depreciation calculate करते हैं, किस method के मताबग, straight line, अब accounts वाले कैसे करते हैं, इसका मुझे कोई फर्क पड़ता नहीं है, मुझे tax की बात पता करते है, tax rate is 30%, मतलब अगर कोई income हुई, 22 पर tax कितना देना पड़ेगा, 30%, और अगर कोई expense हुआ, तो उसमे मुझे tax credit या benefit भी कितने परसन पर मिलेगा, 30% भी मिलेगा, make tax saving on capital lounge schedule, ये schedule बनाना पड़ता है जिसके सिर्फ तीन कॉलम, जिसके सिर्फ कितने कॉलम है, तीन, सबसे पहले आपके पास आजाते है, years, सबसे पहले आपके पास क्या जाते है, years, कितने सालों का काम करना है, दूसरा आपके पास, अच्छा, tax 30% ना, same year, अच्छा कभी या, capital allowance, capital allowance किस पर calculate हो रहा है, straight line के उपर calculate हो रहा है, किस पर calculate हो रहा है, इसी depreciation पे, ये tax depreciation पे हमें क्या मिलती है, tax savings, क्या मिलती है, तो हमने tax savings की adding डाल दी, किस की adding डाल दी, tax, save, हम आपके years कहां से, year 0, 1, 2, 3, 4, 5 एतियातन ने एक उपर कर दिया, एतियातन अभी एक उपर कर दिया, ये आपकी excel की sheet चल रही है, ये आपकी क्या चल रही है, excel की sheet जी बई, सबसे पहले depreciation calculate कर ले, सबसे पहले capital allowance calculate कर ले, depreciation की जगा बस क्या लिग दिया, capital allowance, formula क्या होगा, cost minus scrap value divided by life, cost कितनी बटा, 2,000, scrap value हमारे पास कितनी है, 20,000, life कितनी है, 4 साल, क्या है बेटा depreciation? 45,000, per year, जी पहले दिन तो machine इस्तमाली नहीं हुई, साल खतम रही थो depreciation charge नहीं हुए, पहले साल में depreciation charge होता है बेटा, 45,000, दूसरे साल में Deppかな चार्ज होता है कितना और सइम क्यों स्प्रीट लायन माध़ड है मेंierte थीसे साल विजेप चार्ज विख साल चार्ज नहीं हो गा यह क्योंकि फॉरिय्जेक्ट की लाइफ किती है क्थ यहां पर बस मैंने फिलाल अभी रुख गया जैसी आखरी वही ना यहां पर मैंने डबली लिग डबली मीन्स रुख गया मैं भी फिलाल अच्छा भी अगर पहले साल डेप्रिशिंट 45,000 चार्ज हुआ है जो के एंपीवी में नहीं लेते क्यों नहीं लेते प्रीजन इर्रे परसेंट लों कितना है 13,500 13,500 13,500 अब आज़े डबली के उपर अब आजाओ डबली के उपर देख रहे हुआ वर्किंग देख रहे हुआ और से देखना विटक एसिट की कॉस्ट कितनी थी कि 200,000 अब तक accumulated depreciation कितना हो चुका है 45,000 x 45,000 x 4 चार साल का पूरा डिड़क कर दो चार साल का डिड़क कर दो कितना होगे बिटा दिली से बताओ 180,000 अच्छा याद रहता है चौते साल का भी डेपिशिन लिया मैंने नहीं है यह अगर आपको बहुत ज़्यादा शौक हो रहा है तो आप यहां पर वर्किंग क्यों करके दिखाऊंगा वर्किंग सारी होगी न तो बिटा कितना हो गया बिटान नेट बुक बेथ अभी अब भी इसीड वाल्यू बचना होगी हूंत कितनी होगी सोचो चौतते साल एक होता 45,000 का depreciation चौते साल एक expense होता कितने का होता 45,000 चौते साल ही मुझे gain भी होता और loss भी चौते साल मुझे gain भी होता और loss भी और अभी टेक्स वालों ने का अगर फाइदा हुआ तो हम क्या चार्च करेंगे टेक्स और अगर नुक्सान वह तो क्या देंगे tax credit tax savings मेरी बात समझ रही है तो अगर देखा जाए तो सरिफ चौते साल depreciation का का खर्चा नहीं हुआ चौते साल सरी का खर्चा चौते साल जब मशीन बेचेंगे फॉर्थ एर में जब मशीन सोल्ड आउट होगी देर विल बी गेन और लॉस जो कि मैंने यहां कैलकुलेट के यहां कितना रहा है जीरो अब मैं लिखता फॉर्थ एयर डेप्रीसियेशन मिस है 45,000 तो भाई आपके पास यहां पर भी अंसर क्या हुआ 45,000 लेकिन याद रखना लास्ट एर में आपको क्या करनी होगी वर्किंग क्योंकि टेक्स का बड़ा सिंपल असूल है बहुत सिंपल सी बात याद रख लो वही काफी है कमाया टेक्स देना पड़ेगा खर्च किय आपको वापिस मिल जाएगा आपको सेविंग्स मिल जाएगी आपको क्या मिल जाएगी आपका टेक्स कम हो जाएगा बहुत सिंपल था एक फोर्थ एर में 45,000 का डेप्रीसेशन हुआ अगर सपोस्कर यहां आ जाता लॉस 20 तो टोटल मुझे एक्सपेंस कितना मिलता 65,000 का मिलता अगर यहां 20 लिखा था 20 प्लस 45 कितना आता 65 अगर इंकम लिखी होती 10 की इंकम मतलब गेन ऑन डिस्पोजल तो पिर यहां पर कितना आया था 35 यहां पर कितना आ जाता 35 तो बुला भी तो फिलाल 45 है वह 45 यहां जाके रखा इसका भी आपने थर्टीन परसन लिया इसी साल इस साल लेविशन चार्जवा इसी साल इसी साल इसी साल इसी साल इसी चार्जवा अब यह टेक्स सेविंग अपने कैश्वलोज कंप्यूट के ना यह कहां चले आएंगे NPOV के सवाल कोई डाउट है क्या बात मुश्किल लग रही कोई मस्कला तो बताओ कुछ पूछना है तो पूछो को लोग सब को बहुत प्रक्रमेंट करूंगा कि क्लास से पहले तो सूख कर आऊ और अगर आपको लगता है कि आपके एनर्जी बहुत ज्यादा कंजीम होती कि एक बात आपने बालोजी नहीं पढ़ी भी पढ़ी होगी तो आपको एडिया हो जाता है पेट में जो खाना है ना या आपका पेट अगर मोटा है और आप पतले होना चाहते हो जाए को चाहिप तो चाहिए तो क्यर्सक्राइज कर हो जिसमें दिमाग बहुत ज्यादा खzung क्यूँकर आपको पता हो इतनी है ज्य होती है तो बटनी हो गळिंटा रोशन हो जाए तो इसेयूंन nuclear वह ह Tabi पेदा करने के लिए वह मैंटर चाहिए ना पेपर उड़ते हैं बच्च हो जाता है मैं और 10 राय गोगो एक दिन आप 10 बारहन थाओ दो दो दिन देद्स लेकर लेलेकिन रोजान्हा बा这么 अगैर थे अग्र आपकी आघ्यार बाजे जो ऊगए एक दिन आप 25 सो हो जाओगे दो तो देन ज लेकिन द przysz्त लाजना वाना बारं गंठे सो भी नहीं सतते हैं मैं नहीं द मुटा भाए मिरी टो छे चार गंडे की निए बस छे गंड से चार गंड चार एस गंड़ के और मुझ्य कैसे अभिषब घूंट का लजटी कितनी खराब हो गई है मुझे इसा judge लोना है कि वह सोच रही है अब अब अर्स अच्छा नीपड़ा रहे हैं मेरा कसूर थोड़ी है सब्सक्राइब आरे नहीं हरी है जो भी वर टेवर केसमें से भी सामयाख होता पदे क्या अगर में जिंदकी में सिप्लीं लिया था मुझे अची था रहाए मेरा इक पेपर हो 50 पे कलियर ऊपरे घ्राम को चार में डीए अध्या। इसको कभी इसको कभी पोचना सीजी के बारे में कॉपरीट पेपर था किसी ने पेपर को इसकी नहीं तब तो टो लूजिए कंप गर दिया आइस एसे वारे ने खतम कर दिया क्या क्यों कि बहुत चोटा और संबसे चोटा वोड़ा जाए पर मेरा कहने का मकसद यह कि देखो मुझे एक बात समझ नहीं आगे थी कि अगर मैंने किसी पेपर को सीरियस नहीं लिया अच्छे-चे महीने आले है टाइम्ट होती नहीं मैंने कहता रात तो को जागो पहले तीन मेने शुरू के नहीं पड़ा आखरी की तीन मेने पढ़ लिया यह तो है आखरी के क्या तीन महीन है यार पिर आप बोलो जल्दी भी आना मार्केट में अब ऐसे थोड़ी होगा यार महनत करनी पड़ेगी कुर्बानिया देनी पड़ को कि भाई आप मम्मी पपा आप लोग चले जाओ मैं घर पर खाना मंगा लूगा नहीं चाहिए भाई फ्री का खाना जिसमें इतना डेप्रेशन और सबकुछ हो सवाल देख लिए दू कोचसे ने पहला आप कर लो दूसरा मैं करवात हुँगा पिर एक डारेक्ट को करते ह किट कोच से ज़ये आप लोग के पास किसी वाकेट्स मुझे आद ढला देना मैं शेयर दूगा और सब कान ली यारभाई पर सुनल मैसेच कर दे अग्या ठीक है ठाकि दिरी चैट ऑपर आजा एक पर सक हुझार आप भी कर देना आप भी मुझे फरषे कर देना नवी नाव इस द्रॉप मैसे जहां तो ग्रुप और प्राइवेटली किसे में 10-15 मिलेट हो रहा हूं वह भी बता दो अच्छा मैं नॉर्मली हमेश्य टाइम पर आता हूं आज टाइम पर आया बता हूं सही है बहुत वन सिना ब्लूमून होता है मैं कभी अगर ऐसा हो ना कि देखो यहा हो जाएंगे को सरकम्टांस मुझे रोकता है वरना मेरी प्लाइनिंग में नहीं होता है मैं आप से करो लाइफ को अच्छा में आप इंजॉयमेंट रखो ना क्यों रखते हैं कि दस बजे उटे दस से बारा पर त्यार होके आगए दस से बारा से तीन सब की एक क्लास से दो जो पर उठाएम कितने वोटार हैं तो दो टाएम है और सब में मार्च में देने हमें थो बहूट तुमनों बहुत तेज जारू बहुत अच्छी रफ्तार में जारू सही है चलो ठीक है तो अगर दो दो टाएम है तो फिर तो फिर तो गी ओली बात हो गए 2 क्लास के टाइम निकल जाते हैं एक है ठीक है बागी फ्राइंट है ठीक है कोई मसला नहीं तो तुम्हारे बाट निदे चुके न बच्छे का एक्सपीरिंस हो तुमने एक सेटा बता हो कितनी कालकुलेशन करना पड़ती है और वेरी फर्स डे से एक्सल स्टार्ट क्या था आखरी में अधरी प्रिपेशन के एक मेहिने बाद माने पढ़ा ही कि एक मे polished लिवा कष्टार वने करा ओने के signification आख अब्हुंट से ना टालते हैं जिसकी विद यहा थे यहाता है लेकिन हमने ब्न ग्रक्तृक्यों किया थि तो इसको adjust करने के लिए हम क्या डाल देते है tax savings clear हो गया बहुत simple करके अगर बात की जाए ठीक है logic हमेशाद ना थोरी मुश्किल होती है उसको समझना आजम करना मुश्किल होता है लेकिन once we get familiar with it तो पिर उसकी working तो बहुत क्या है simple है रोजाना ऐसी काम करना अब यहर सवाल में होगा हर सवाल में NPV calculate करने से पहले हम क्या कर लिया करेंगे tax saving schedule बना लिया गरेंगे tax saving schedule ना हमारा एक cash flow पहले से त्यार होगा एक cash flow पहले से क्या होगा जी इस सवाल में क्या कर रहा है सबसे पहले आपने डाली एर्स की फिर इसके बाद आपने क्या काल्कुलेट किया कैपिटल लाउंस और पिर क्या है टेक्स सेविंग ऑन कैपिटल लाउंस एर 01234 ठीक है जी बही डेप्रिसेशन काल्कुलेट करने फॉन वन लेक माइनस थाउजन डिवाइड वाइड वाय तू थाउजन टो तूती तो थाउजन तू पहले साल का डैयपेशन 2250-2250-2250-2250-2250-2250-2250-2250-2250-2250-2250-2250-2250-2250 अभी फिलाल माज मैताग है तो कोई फर्क पड़ यहां तो कि bei वेलिए को हटा आके सारी को कह देप्रीशेट करते से भप्रेट अटा व्य जुट लगे ौर लॉस बच नहीं रहा तो बरकेंन और वर्किंग मा multiply कर लो 4 से तो वो ही आ जाएगा कितना 99 99,000 नी आ रहा है 99,000 नी आ रहा है 99,000 नी आ रहा है पिर 9,000 आ जाएगा 9,000 जैसी less करोगे आपके पास क्या जाएगी net book value 1000 की cash proceed या scrap value कितनी आ रही है cash proceed या scrap value कितनी आ रही है 1000 तो अभी तो फिलाल no gain no loss है अगर gain loss होता तो उस पर भी टेक्स लगता सही है और साथ में एक और चीज़ भी तो है ना 4th year depreciation 4th year depreciation वो कितनी हो जाती बिटा 4th year की depreciation 2250 टोटल आ गया 2250 इसके उपर tax rate लगा दिया वेचिस 30% कितना है दोस्तों tax rate तो बाद में लगा लेंगे ना 404 504 504 504 50 clear आरवी clear चलें दूसरे देखते है एर capital allowance और क्या आगई tax saving on capital allowance capital allowance tax saving on capital allowance सबसे पहले depreciation calculate कर ले थे 20,000 minus 5000 divided by 4 years जी दोस्तों क्या answer आया 3, 7, 5, 0 year 0, 1, 2, 3, 4 and 5 year 0 में no capital allowance, no tax saving on capital allowance अच्छा भी year 1 में depreciation कितना charge हुआ 3, 7, 5, 0 3, 7, 5, 0 3, 7, 5, 0 यहां पर आपके पास क्या आजाती है working working यह उपर कर रहा हूं न क्या कर रहा हूं, अपर working क्या है सबसे पहला हम अच्छा आप चाहो तो direct netbook value भी लेख सकते हो चाहो तो आप क्यार सब्सक्राइ करते हो डारिक netbook value calculator पर calculate कर लिए, दिमाग में calculate कर रही तोरी सी smartness सिखा हुए तोरी सी क्या सिखा हा हूँ सर शुरू में आपने डैरेक्ट क्यों नहीं सिखा अब भाई शुरू में समझा रहा था ना अगर डैरेक्ट काम कर दूंगा तो बच्छा पुले का नंबर कहां से आया डैरेक्ट क्या लिख लो नेट्बुक वैल्यू कैसे लिखी आपने क्या आपने 20,000 से माइनस कर लिया ह माइनस क्या होगा 50000 कैश प्रोसीड भी कतनी आ रही है 5000 कैश प्रोसीड भी कितनी आ रही है क्या यह प्रोसीड यह स्क्रैट वैल्यू बुला लो बात एक है आपके पास क्या आया no gain no loss आपका डैप्रिसेशन कितना है 3-7-5-0 तो टोटल कितना जाएगा 3-7-5-0 तो यहाँ पर आगया 3-7-5-0 जी भई 30% tax rate है at 30% saving हो रही कितना आया 11-2-5 ना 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 यहाँ नहीं ले सकते है वज़ा बताओ यहाँ की नहीं ले सकते है सुनना इसका चुके पहले साल के profit का tax दूसरे साल पे हो रहा है तो जब profit पे tax pay करने दूसरे साल जाएगे तो tax credit भी कब मिलेंगे दूसरे साल ही मिलेंगे तो इसका यहाँ पर आपके पास tax savings आदेंगी which is 11-25 इसकी यह arrow बनाना जरूरी है नहीं एरो नहीं बनाना जरूरी है आपके समझाने के लिए आरो बना रहा हो आपके समझाने के लिए 11-25 11 in flow considered होगा क्या consider होगा in flow clear है आए एक सवाल करते है किटका charm incorporation मैं आपको WhatsApp पे शेयर कर रहा हूँ क्या नाम है charm incorporation जो आपने अब तक पूरा सीखा है ना अच उस पूरी बात का निचोड़ सवाल में या समझो सवाल की क्या कराई जा रही थी इस preparation ठीक है तो आपको समझा रहेगा कि जो मैं आपसे practical life example भी डिसकुस करें तो सिभी आपको idea हो जाएगा इसमें को issue है इस नाम मैं हर दफाब बूल रहा हूं सौरी उमर वह बहुत असान है उमर सागर एक इसका ना बहुत मुश्किल है एक दवार लिख लेता हूं लिखने से अच्छा लिखने की ताकर अब दिरना नाम याद रहेगा स्पैलिंग बताना दोस्त अब मेरे अच्छी भी नहीं भूलेंगे क्योंकि मेरी फिंगर प्रेंट इसने लिखा ना मेरे फिंगर जो उसको इंप्रेशन उसने लिखा ना शजीट ठीक है मैं आपको सवाल देज दों का एं मूबाइल दूसरा है वह बढ़ा कई वाइफाय हॉटसपक्राइब आपके पास हारी होगी रियल मी 5S ठीक है पासफ़र बोर से सुन लो पर बार बार पूश्टो बोलतो गलत हो क्या है सुन लो स्मॉल बी स्मॉल एल स्मॉल एच स्मॉल आई स्मॉल डी स्मॉल आर 313 313 ठीक है जब तक मैं आपकी किताब का सवाल तोन देता हूं कित्ने बज़े सु आई सागर वे तिरी रात को बज़े सोगया था और बारा बज़े उठाए में बतार हो अगर नहीं सुद्रे ना मैं मैं देखो कैसे जो गेम खेलूं आप तुब आट कुदे सुछं जी ओमर कित्ने बज़े सुद़्ेइए क्या कर रहा था भाई रात को जाग के सागर और उमर आप क्या गरना है तेतिनी रात को नहीं भाई जी सजील कितने बज़े सुए रात के बारा बज़े इस फाइं मरजी और कॉल भाई मुझे क्या है मेरी बदवा बदवा लग गई न आकसर मैं मैं प्रडिक्शन्स में बहुत अच्छा हूं तो दुअ करो किए तो प्रडिक्शन ना तो रूटीन सेट कर लो खतौ मुझे हथा थार पाइए ये फाटी चाह से खत्ball आ किंच्पागी समय क्या ये यू मैं चाहता हूं सिर्मा बैच पूरा ना हम लोग इंज्वाय करके निकालें लेकिन अगर इस तरह से चले तो मजा नहीं आएगा दूस्त कि दीरा सवाल कि फुल स्क्रीन पर लिए आते हैं इसको अब आपके ग्रूप पर चले आते हैं ग्रूप पर सब एड़े ना सब ग्रूप में हैं दोस्तों हो ग्रूप है नहीं हो तो चल्दी से वाट्साइप का मैंस पर बेज़ देता हूं कि नंबर बताओ नंबर डिलीट भी कर दिया कैसा आद मिया अचा भी अगर मैं दूआ ना तेरा नंबर मुझे मिल भी जाएगा जीरो डबल त्री सिक्स टू एट फोर फाइगा कुछ नहीं है हर उनलों के लिए नहीं कुछ नहीं करता है हां वह बाद में बना दूंगा अब अच्छ दूसी चीज में सोच रहा देक状 बहें आप लोगों साथ में बार-बार हमें तंग कर रही है ना सवाल पढ़ना स्टार्ट कर दो भाया खुद पढ़ना स्टार्ट करो पेपर समझे पेपर में सवाल आ गया इसका तावीज बना लेना है जो दूसरी चीज बेज रहा हूं ये एफ नाइन की पेपर के लिए बहुत अच्छा तावीज है ठीक है सुनरो सागर ये बहुत मैंनत से बनाया गया यह तावीज अभी बहेज रहा हूं तुमा ये तावीज जो भी दूसरा बहेज रहा है तुम पिच्छर ओड़ंगी सवाल के बाद सर सिर्फ सागर को बिजने नहीं सबको भेज रहा हूँ इसको अपने साथ बान लो गले में लगा लो इसको यह जो भी आपके पास आने वाला है रोज़ाना पड़ो इसको बार बार भेज दिया मैंने तावीज दिया मैं आपको में बेच रहा हूँ सिर्फ सागर को प्राइवाइट में बिज रहा हूँ क्योंने सागर भाई साब मैं सारी चीजे करके चलता हूँ मिला तावीज मिला आप लोगो बबस इसको छोटा अगर वाकिए बस गले में डाल वा ले ना यू उठा उठा के पढ़ लें जैसी कुछ सागर भाई आपको भी शेर कर दिया जी भी सवाल पढ़ो तुमनों के साथ अतना जल्दी टाइम गुजर गया यार क्या मैगनेटिक परसनेलेटी तुमनों की हैं ऐसा मुझे लोग कहते हैं आज चाम इंकॉर्पेशन क्या कर रहा है चाम इंकॉर्पेशन का सवाल चाम इंकॉर्पेशन आज सौफ्वियर कंपणी क्या है भाई या सौफ्वियर कंपणी थोड़ा बहुत नहीं डिटेल्स पे धियान दिया गरो पार्ट बीसी एटेंप्ट करने में बड़ी हल्प करती है हैस डेवलपा न्यू गेम फिंगो क्या बना रहे है एक नया गेम बना रहे फिंगो अच्छे आपकी क्या प्लांट की किट का एक सवाल भी हो जाएगा सेक्शन सी में तो आप उदर जागे टिक कर सकते हुए हमारा ही सवाल कंप्लीट हो गया विच इस प्लैंड टू फॉलोइंग आ फेवरेबल रिवीव बाई पॉपिलर पीसी मेगजीन देखो नॉन फाइनशल बाप बताए कि हो सब्सक्राइस की सेल बहुत अच्छी होगी क्यों कैसे पता चला एक पॉपिलर मेगजीन की सेल से उसकी रिव्यू से पता चला चाम इंकॉरपरेशन हैस बी इस फॉलोज सेल्स एंड प्रदक्शन 1,50,000, 70,000, 60,000, 60,000 यह उनिट्स में थी किस में थी उनिट्स में सवाल मेने को सेलिंग प्र गेम इस 25,24,23,22 विद अपैसेज अप्स ताइम हम पाइं प्राइस के अधर रे रिदूस फिनाशल इंपरमेशन ओन फिंगो उन फिर्स किर फैर्ट्य ओव प्रॉडप्रोच्छन इस फोलोज फिर्यक्व फइस दिर्क मतीरियल पक 5.5 5.4 पार गेम अधर वेरियबल प्रोडक्शन कॉस्ट इस 6 पर गेम, फिक्स कॉस्ट 4 पर गेम, एडविटाइजमिंट, अडविटाइजमिंट, अडविटाइजिंग कॉस्ट तु स्टुम्लेट डिमांड, आर एक्सपेक्टे तु भी 6,50,000, अडविटाइजमिंट भी गरानी पड़ेगी, इन बीटेजंा, यह जो पर फिक्स कॉस्ट दी है, यह क्या है, इंक्रिमेंटल फिक्स प्रॉडक्शन, इंक्रिमेंटल फिक्स ओवरएड याद करो, relevant हुआ हुआ करते दे रैलिवन ठीक है अगें कहा हुआ है अगर रालेज़न का लियंक समझ लो घर जाए के यूट्यूब पे जाए आजो फिक्स कॉस्स रिप्रेजेंट इंक्रिमेंटल फिक्स प्रॉडक्शन ओर है फिंगो विल बी प्रोड्यूस ओन न्यू प्रॉडक्शन मशीन कॉस्टिंग 800,000 एक नहीं मशीन खरीगने पड़ेगी जोगी किनी होगी आट लाक डॉलर की एक्स अलावेबल डेप्रीसिय टेक्स अलावेबल डेप्रीसियेशन विल बी क्लेंब ओन रिड्यूस इंग बैलन्स बेस अट रेट ऑफ 25 पर संट इसको अटा दो टेक्स अलावेबल डेजूसिंग अटादो इसको कर दो इसको क्या कर दो क्योंकि डिद्यूसिंग के भी हमने कैसे नहीं पड़े The machine will have useful life of 4 years at the end of which no scrap value is expected कोई scrap value मिलने वाली नहीं है अभी फिलाल इस सवाल को किस assumption से करेंगे Straight line से करेंगे Charm incorporation pays tax on profit at a rate of 30% per year Tax liabilities are settled in the year in which they arise जिस साल tax liability आती उसी साल ही क्या कर देते हैं पे कर देते कौन सा हुआ Same year Charm incorporation uses an after tax discount of 10% when appraising new capital investment Ignore inflation Ignore inflation Part A Calculate net present value of proposed investment and comment on the finding 11 months का है दूसरा आपके पास का है Discuss the reason why net present value appraisal method is preferred to other investment appraisal method सच as payback बोला NPV को ज्यादा क्यूं फौकियत दी जाती है बाकी सारे उस पर तो जब हम लोग एड्वांटेज डिसद्वांटेज पढ़ेंगा और अप्रेसी बात न्पीवी के क्या बताने है एड्वांटेज दूसरे वालों के क्या बताने है अब हमने एड्वांटेज डिसद्वांटेबल में याद किये मैं अब इसको इस सवाल में कैसे ड्राफ्ट करेंगे तो इसके उपर आप लोगो पिर मैं जब यह पार्ट भी करांगो तो इसके बाद हमनों करेंगे अभी फिलाल हमारा क्या है पार्ट आईए देखते हैं स्टार्ट करो आपको आता है सवाल करना नहीं आता जी यह स्ट्रेट लेंगे साब से कितना डेपरिशेशन बन रहे है डेपरिशन एक्सपेंस पर यह कॉस्ट ऑफ मशीन कितनी है पिटा एट हंड्रेड थाउजन स्क यह आपने यह पे लिए यह साथ मैं ने यहां पे के ले लिए कैपिल अलाविंच यहां पर टेक सेविंग आन Capital allowance सबसे पहले आपके पास Year 0, 1, 2, 3, 4 आगया Year 0 पे कोई capital allowance ही है दूसरे साल आपके पास 2,00, तीसरे साल आपके पास 2,00, दूसरे साल, तीसरे साल चौते साल पे हमने क्या कर ली Working कर ली तो आप चेक करो आपके NBV क्या बचेगी Zero Working देखे हो, NBV कितनी बचेगी Zero, Scrap value भी क्या है Zero, No gain, No loss तीसरे आपने क्यों कर आया जब पता है डारेलों से आदत डाल दी ना इस चीज की के अडलवादी आदत कि अगर किसी भी सवाल में अगर हुआ तो अगर आदत होगी बार बार यह working करने की तो हम कभी भी gain और loss को ignore नहीं करेंगे सभ़ना आगे वरना कुछ smart बच्चे जिनको सवाल करते ही idea हो जाता है कि यह working करने की जरूवत पड़ेगी या नहीं तो वो smartness अगर आप अचीव कर लेगी तो बहुत अची बात है practice से आएगी, कैसे आएगी? practice से 30% ज्याद अदर सवाल में 30 होता है बड़ ध्यान रटना दोस्तों कभी-कभी मजाग मजाग में 10-20% भी कर देता है 60,000 60,000 60,000 60,000 अब आप आज़ो NPV schedule बना सकते हो सबसे पहले हमने क्या लिखे है आपर years, year zero one, उपर से बनाता हो, अगर नीचे जगा का तब होगी नमस्ला हो जाएगा years, year zero one, two, three life of projectiveness, four four सबसे पहले आपके पास क्या आगी दोस्तों investment, जी भाई सवाल में investment कितनी है, मुझे तो नहीं नदर आ रही कितने की है, आठ लाग की कितने की है, 800 तॉप ने देखा कि इस तरह सीधे तरीके से नहीं दी होगी बताया था कि इसके लिए नया project के लिए मशीन खरीदनी पड़ेगी, या system खरीदना पड़ेगा, software वो कितना है, 8 लाग का मिलेगा, अच्छा, फिर इसके बाद आप आज है, sales, sales तो बड़ी तमीज से बतायी थी, selling price क्या है, पहले साल की 25, multiply by कितने units, 150, कितना आ गया, टीन जीरो अटागे भी काम करना चाहता है, वैसे तो सभी ले लो भी तो, 3750,000, और, 1680,000, कोशिश करना कि सवाल पहली दफ़ा में क्या हो जाए, सही हो जाए, अक्सर बच्चों की calculation की यह सवाल गलत होता है, किस किया से होता है, calculation की यह से, आपने 24 को multiply किया है, किस से, 70 से, फिर आपने 23 को multiply किया, 60 से क्या answer आया, 1380,000, फिर इसके बाद 60 multiply by 22, 12320,000, sales के बाद अगर आप दिखोगे तो आपके पास direct material है, direct क्या है, material क्या cost कितनी है, फाइफ पॉइंट फॉर, कोई changes तो नहीं है, नहीं है, direct material गरो 150 से कितना है, आप लाग दस अजार, और, 5.4 multiply by 70,000, 378,000, 5.4 multiply by 60,000, 324,000, 324,000, direct material के पास आपके पाद है, direct variable, cost, जी, 900,000, 6 multiply by 7, 6,7 जा, 42,000, 4,20,000, 6,6 जा, 36,000, 3,60,000, 6,3,60,000, फिर आदो, fixed cost, 4 per game, वो पहले वाले के इसाब से उदाएगी, which is 600,000, fixed overhead, अगर किसी को याद ना आ रहा हो, याद ना रहा हो, कैसे किया, कैसे हुआ, पढ़ने बैठोगे, भूल जाओगे, तो कुछ नहीं करो, याद ब्रैकेट में लिखो, क्या लिखोगे, 5.4 लिखोगे, 4 लिखोगे, fixed cost, multiply by 1,50,000, तो कितना है दोस्तों, 600,000, आगे गेम करो, आगे सवाल करो, मैं जरा ये call ले के बाता हूँ, अलू, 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 आज रिखोगे, आप अलू, किया इश्यू होगे वैसा अरेंज्मन के, कितने पीरिट्स आपके पास आ गये, कौन सी ग्लास में कितने पीरिट्स आ गया है एक एक यह है तो उनका एक पीरिट आ रहा है बस ऐसा है चल्ब आपको टेस्ट पेपर बेज़ेता हूं टेस्ट पेपर बेज़ेता हूं ठीक है ओके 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 मैं ओके कि क्या कर आप सबसे मंटिप्लाय करा फोर को अभी थोड़ देर पहले बताई यह बात पता नहीं बच्चे पेपर में टेस्ट में क्यों भूल जाते हैं और पता नहीं रवानी में शायद गलत कर देते अब तो दो तीन दफा जगा बतादी भाई फिक्स कॉस्ट चेंज हो सकती है बड़ ड्यू तो लेवल अक्टिविटी चेंज नहीं होगी अच्छा फिर और भी फिक्स कॉस्ट सब्सक्राइब इन फिक्स फिक्स प्रडक्शन को स्थिंगर दी का पता चलिकी जुम्ला फिक्सिंग स्विख प्रेजर टो बच्छा समय में युर्वों आुए तो लिखा एल डेको क्यों बोला ताकि cash flow relevant हो जाए incremental क्यों बोला ताकि relevant हो जाए क्योंकि general fix overhead या जो head office fix overhead ते वो लिए जाते नहीं यह वो fix overhead production cost का यह fix overhead यह fix fix production overhead कि अगर finger बनाऊंगा तो यह खर्चा आएगा finger नहीं बनाऊंगा तो यह खर्चा नहीं आएगा ठीक है अच्छा पिर इसके बात है आपके बाद advertising है ना advertising जी एड़डाइजिंग कितने इसाब किता बन रहे है पहले साल का किता बन रहे है इसके बाद अगर बात की जाए तो हमारे पास और क्या है सेल्स हो गई टारेक मटीरल वेरियेबल प्रड़क्शन ओवर हैड़ एड़डाइजिंग investment बस खतम अब आपने इसके बाद क्या कर दिया taxable profits calculate कर दिये क्या calculate कर दिये taxable profit तबचा देना सवाल में अचाना सिर्ट स्विच आएगा गड़ा जी टेक्सिबल प्रॉफिट में यहां पर इंवेस्मेंट में कितना आगया 800,000 नेगेटिफ यहां पर कितना बचा पते क्या करो यह को तीन तीन जीरो के बाद मैंने कॉमा मार दिये तो सिर्फी जुरू के नंबर है न वो लो 30 इंग्नोर कर दो 30 क क्या कर दो इंग्नोर तो कैल्कुलेशन जल्दी हो जाएगी 3750 में से 810 माइनस होगा 900 माइनस होगा 600 माइनस होगा किता 793 थाउजन 790 थाउजन ठीक है सब्सक्राइब बूड़ा होगा नो दोस्त तो अब आज को चौह आती है वन इटी नाइनटी सिक्स थाउजन इतना वेचा वेचा मिलियंज में खेला बच के आ रहा है बट इस स्टिल इन डॉलर्स ठीक है जी थरी सिक्स थाउज अच्छा फिर इसके बाद आपके पास क्या है टेक्स किस पर है एट थर्टी परस नो टेक्स हाव मच आगे का बता दे वन इटी तो पाइप फ़र शेक्स डबल जिरो और तू डबल एट डबल जीरो और तू थर्टी सेवन अच्छा वाई सागर और उमर आपने भी क्या लिटर यूज करना है अब इसके बात क्या है सबसे पहले तो ले लिए टेक्स सेविंग्स का इंफ्लो नहीं ही टेक्स सेविंग्स क्योंकि जो टेक्स कैल्कुलिट हुआ है ओर स्टेट इसको क्या करना होगा एडजस्ट कितनी सेविंग्स विदी 60,000 की 60,000 यहां 60,000 यहां 60,000 यहां 60,000 यहां अच्छा टेक्स सेविंग्स भी हो गई फिर उसके बाद अगर देखा जाए तो कोई चीज है हाँ एक और कैश फ्लो है पिटा जब मशीन बेची तो स्क्रैप वैल्यू आती मशीन बेचते तो क्या आती लेकिन इस सवाल में कोई स्क्रैप वै पैसा गया, सेल पैसा आया, मटीरियल का पैसा गया, लेबर का पैसा गया, एडविडाइजिंग का पैसा गया, टेक्स का पैसा गया, टेक्स को एडजस्ट कर दिया, टेक्स को क्या कर दिया, एडजस्ट कर दिया, फिर एक बास हो तो इसी प्रोजेक्ट में उसकी मशीन भी तो बेचोगे तो इसकी स्क्रैप वैल्यू आती तो अगर होती तो मैं यहां पर स्क्रैप वैल्यू ले लेता विच यहां पर क्या है जीरो ठीक है अब आपके पास क्या बच जाते क्या बच जाते नेट कैश फ्लोस जी यहां पर क्या आ गया एट हंड्रेट थाउजन नेगेटिफ जी बताईएगा जड़ा यहां पर साथ्म त्रूर्म इंते है विच्छा घ्लती ही नहीं करते हैं लेकिन अगर आपने साइन लगाएं होंगे आपने क्या लगया होंगे, साइट, 187400, नेक्स्ट, इसके बाद आपके पास आजाता है, डिसकाउंट, फेक्टर्स, एट 10 परसंट है, 10 है, आफ्टर टेक्स 10 परसंट दियावा था, ठीक है, वो तो मुझे याद है, लेकिन आप लोग को मैंने शीट्स बेज दिये हैं, प्रेजेंट वैल्यू के अंदर जाओ, 10 परसंट के अंदर जाओ, पहला, दूसरा, तीसा, च 7510.683, मैंने इतने दवा सवाल सॉल्फ किया कि मुझे क्या हो गया है, याद हो गया है, दस परसंट का, क्योंकि बीच में भी पाकिस्तान का भी ने एक वक्त तक डिपॉसिटेट दस परसंट रहा है, क्या रहा है, अभी 12-14 चल रहा है, 12 और चाओ, डिपेंड के आप कैसे निगोशियेट करते हो, बैंक के साथ, और कित्ती बड़ी पार्टी ओप, ठीक है, प्रेजेंट, वैल, अब आपके पास आजाता है, 800, 1000 डॉलर, नेगेटिफ, इसका बता दो, बाकी सबका बता दो, एक मैने गालकुलेट कर लिया, बाकी आप कर लो, 557217, 557217, जब हम इसको किट से मैच करेंगे, तो हमारा सवाल का जब सही आएगा गलत हैगा, बुला गलत हैगा, क्यों, क्या मैं हमने रिद्यूसिंग निकिया, स्ट्रेट लाइन कर दिया, कल नेक्स क्लास में जब आप आओगे, तो आपका क्या करवाँगा, मैं, रिद 154792, 95527, 5819, अचा नहीं, वैसे भी चेक कर सकते हो, आप बाकी कैशलोस चेक कर लेना, घर जाके, किट के पीछे जाके चेक करना, सर्फ फॉर्मेटिंग अलग हुई भी थी, लाना सिखा दूँगा, लाना सिखा दूँगा, लेकिन फायदा नहीं हो, फॉर्मेटिंग मैंनों आपको NPV, मिरोंको एक लाग फॉर्मेट्स आता है, NPV कालकुलिट करने के, सीखने, बंदा एक फॉर्मेट्स सीखे, जो सदा बहार हो हर सवाल पर फिट होता है, हर सवाल पर फिट होता है, जी, फाइव एट, लेकिन सीखनी हर चीज़ चाहिए, आपके भी उस्ताद ने तो सब सीखा, एक दो सीखो के, खुदी कॉन्फिदेंस आरे काड़े, यार वही बात लिखी होती, बस उपर नीचे करके, जैसे अगर 2 플ॉस 2 बरके यहाँ पर 4 लिखा हो इसी, लिखा हो सकता है, clear, कितनी है Net Present Value, comment लिखने का एक मांक से, रिखा हो है, comment on your finding लिखा हो है, 11 मेंसे दोटेपकgt है ना, वो comment गाया है, जाके मांकिंग स्कीम भी देखकर आणा 65,748 एंपीवी का सवाल एक लाजमी आता है एंपीवी का सवाल लाजमी आता है सेक्शन सी के अंदर लाजमी 100 परसंट उसमें नपीवी डिसकस हुई भी होगी अच्छा भई तुमनों को अगर क्लास में कभी ब्रेक चाहिए हो कुछ हो बोलना पड़ेगा सही मैं तो मशीन टाप आदमी हूँ वर्कॉलिक टाप आदमी हूँ सही आपको बोलना पड़ेगा कुछ भी हो आपका कोई पॉइंट है कोई इस्जू है कुछ भी है बता दो हलो जाएगा अगर अगर अगर